बच्चों कैसे हैं आप लोग? To all the CA and CMA final students, I hope आप लोगों ने फ्री फास्ट ट्रैक जो यूट्यूब के ऊपर मैंने अपलोड किया है वो जरूर देख लिया होगा। और अब मैं आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिवली लेकर के आया हूं final, that is CA final, CMA final direct tax के अमेंडमेंट्स। ये जो अमेंडमेंट शीट है ये आपको नीचे वीडियो के लिंक पे मिल जाएगा, Telegram का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप लोग ले सकते हैं। अगर आप लोगों ने ये अमेंडमेंट देख लिया तो ये आपके एग्जाम के लिए बड़ा क्विक सा you know go through होगा। इस अमेंडमेंट के अंदर में जो रिसेंटली मई 24 के लिए स्टैट्यूटरी अपडेट्स इंस्टीट्यूट ने लेके आया है, हमने वो भी कवर कर रखा है। एंड एंड इसके अलावा फाइनेंस एक्ट के कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हम लोगों ने यहाँ पे लेकर के आया है। तो अगर आप लोगों ने मई 24 की क्लासेस ली है तो भी आपको ये देखने हैं, क्योंकि जो recent notification and circular statutory updates के थ्रू आए हैं वो इसके अंदर में हम लोग कवर करने वाले हैं। फर्दर मोर, अगर आप लोगों ने फास्ट ट्रैक देखा है तो इसको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने सारे अमेंडमेंट फास्ट ट्रैक के अंदर में कवर कर लिए हैं, राइट। पर अगर आपने क्लासेस ली थी मई 24 की तो इसमें बहुत सारे नोटिफिकेशन सर्कुलर है वो हो जाएंगे, तो आप इसे जरूर देखिए और अपने सारे दोस्तों तक के फॉरवर्ड भी कीजिएगा। टॉपिक वाइज ले रहा हूं ताकि आपको क्या आ जाए, मजा आ जाए। और अब बढ़ते हैं आगे। यस, शुरुआत करते हैं सबसे पहले टॉपिक ऑफ द अमेंडमेंट के साथ, दैट इज बेसिक्स के साथ। बेसिक्स एंड टैक्स कैलकुलेशन के अंदर में अच्छे खासे चेंजेस आए हैं और जो चेंजेस आए हैं वो स्पेसिफिकली आए हैं ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम्स के अंदर में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप सभी लोग जो क्या कर रहे हैं, मई 24 एग्जामिनेशन दे रहे हैं। अब आपका प्रीवियस ईयर जो है ये बन चुका है 23-24 और अब आपका जो असेसमेंट ईयर है ये बन जाएगा 24-25। तो फर्स्ट थिंग आपको जो याद रखनी है, आपका previous year and assessment year क्या हो चुका है सर, चेंज हो चुका है। दूसरी चीज जो आपको याद रखनी है, स्पेसिफिकली अगर आपने नवंबर 23 से मई 24 पे शिफ्ट हो रहे हो तो अब आपका फाइनेंस एक्ट जो है ये फाइनेंस एक्ट बन चुका है 2023। तो आपका अब जो you know finance act है ये फाइनेंस एक्ट 2023 बन चुका है। और अब आपको क्या करना है, फाइनेंस एक्ट 2023 के हिसाब से सारे के सारे प्रिपरेशंस करने हैं। शुरुआत करते हैं एक एक टॉपिक के साथ। सबसे पहला टॉपिक लेता हूं मैं बेसिक्स। बेसिक्स के अंदर में क्या चेंज है, देखिए आप सभी को पता था कैजुअल इनकम जो है ये 30% के ऊपर टैक्सेबल है, येस और नो, राइट। लेकिन कैजुअल इनकम में इस साल ऑनलाइन विनिंग्स को अलग कर दिया गया है। तो पहले ऑनलाइन विनिंग्स के लिए कोई स्पेशल, स्पेसिफिक सेक्शन नहीं था, सारी कैजुअल विनिंग एक ही सेक्शन में आती थी 115 डबल बी के अंदर में। लेकिन इस साल से कैजुअल विनिंग को क्या कर दिया गया है, अलग कर दिया गया है और एक सेपरेट सेक्शन लेके आए हैं 115 बी बी जे, जिसके तहत कैजुअल इनकम का कंप्यूटेशन तो मैनर बिल्कुल सेम है, टैक्स रेट भी इनफैक्ट क्या रखा गया है, सेम रखा गया है, लेकिन कैजुअल इनकम के लिए एक सेक्शन जो है ये अलग से ला दिया गया है। तो जैसे कि आपका casual income horse race winning 30% पे टैक्सेबल है, ठीक उसी तरीके से आपका अब ऑनलाइन विनिंग्स भी 30% पे क्या होगा, टैक्सेबल होगा।
तो net winning from the online games 30% पे क्या होगा सर, टैक्सेबल होगा। यस और no? So that was the first amendment from the basic chapter. आते हैं सेकंड अमेंडमेंट के ऊपर, 115 बीएसी। 115 बीएसी क्या सेक्शन था मैं आपको बता दूं। 115 बीएसी पहले हुआ करता था ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम। ये पहले क्या हुआ करता था, ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम होता था। हमें रिटर्न भरने से पहले क्या करना पड़ता था, सिलेक्ट करना पड़ता था ओल्ड स्कीम या तो alternative tax scheme. Alternative tax scheme में हमें कुछ डिडक्शन एंड एग्जम्पशन छोड़ने होते थे, जबकि जबकि ओल्ड स्कीम के अंदर में हमें सारे डिडक्शन एंड एग्जम्पशन मिल जाते थे और उसके बाद में आप क्या करते थे, टैक्स जो पे करते थे ये हायर रेट पे पे करते थे। याद आ रहा है आप सभी को? यस। अब 115 बीएसी के अंदर में पांच बड़े चेंजेस आए हैं। 115 बीएसी के अंदर में पांच बड़े चेंजेस आए हैं, प्लीज ध्यान से सुनिए। पहला बड़ा चेंज, यहाँ पे जो टैक्स का स्लैब रेट है वो क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। तो आपको याद दिला दूं, पहले क्या होता था स्लैब रेट 2,50,000 होता था 115 बीएसी के अंदर भी। अब क्या हो चुका है सर, नया स्लैब रेट आ चुका है। अब क्या हो चुका है सर, नया स्लैब रेट आ चुका है। नए स्लैब रेट को देखिए, अब ओल्ड स्लैब रेट आपके कोई काम का नहीं, आपको जो है नया स्लैब रेट यूज करना होगा और इसके लिए एक नया सबसेक्शन ऐड किया गया है 1A, और इस स्लैब रेट का नए रेट्स कुछ इस तरीके से है। Up to first 3 lakh rupees nil, पहले 3 लाख रुपए तक के totally nil, 3 lakh to 6 lakh 5%, 6 lakh to 9 lakh 10%, 9 lakh to 12 lakh 15%, 12 lakh to 15 lakh 20% and above 15 lakh 30% का टैक्स स्लैब लाया है। तो यहाँ पे क्या किया गया, कंटेंट वही रखा है, with every increase of 3 lakh the tax rate will be increase by 5%, with every increase of 3 lakh tax rate will be increase by 5%। Further basic slab rate ही क्या कर दिया गया है, 3 लाख कर दिया गया है। मतलब अभी भी अगर आप ओल्ड स्कीम यूज करेंगे तो वहां पे बेसिक स्लैब लिमिट है 2,50,000 का, और 115 बीएसी जो अब बन चुका है डिफॉल्ट स्कीम, यहां पे टैक्स रेट है 3 lakh rupees, that is basic exemption limit है 3 लाख रुपीज का। ये हुआ है सबसे पहला change. Getting the point. Point number 2, आपको पता है हमें कुछ डिडक्शंस अलाउड है, कुछ डिडक्शंस अलाउड नहीं है। यहाँ पे मैंने एक बहुत एक्सप्रेसिव लिस्ट रखी है, कौन कौन से डिडक्शन अलाउड है, कौन कौन से डिडक्शन अलाउड नहीं है। तो अगर आप ये लिस्ट देखेंगे, following deductions can be taken, following deductions can not be taken. अब इनमें दो जगह पे चेंज आया है, मैं आपको क्लियर कर बता दूं। पिछले बार तक के, दैट इज नवंबर 23 तक के क्या होता था, standard deduction was not allowed as deduction. Yes और नो? जब आप सैलरी इनकम कंप्यूट करते थे तो आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन क्या होता था, नहीं मिलता था। लेकिन मई 24, नवंबर 24 वाले स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, सैलरी कंप्यूट करते वक्त even though you are in 115 BAC standard deduction देना है। तो यहाँ पे अब स्टैंडर्ड डिडक्शन क्या हो चुका है, मिलना शुरू हो चुका है, और स्टैंडर्ड डिडक्शन अब आप देंगे even though you are in new scheme. 115 BAC में भी से अब स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा। ये आया है पहला अमेंडमेंट। अब आते हैं दूसरा अमेंडमेंट पे।
अब आते हैं दूसरा अमेंडमेंट पे। याद होगा तो नवंबर 23 तक के फैमिली पेंशन के रिस्पेक्ट में जो हमको डिडक्शन मिलता था 1/3 या 15,000 विच एवर इज लोअर का, वो हमें नहीं मिलता था if we have opted for 115 BAC। क्या आपको याद है? तो अगर आप क्या करते थे, 115 BAC ऑप्ट करते थे तो फैमिली पेंशन का जो आपको डिडक्शन मिलता था सेक्शन 57 में, राइट, वो नहीं मिलता था if you have opted for 115 BAC। अब मेरे दोस्तों ऐसा नहीं है, if you have opted for 115 BAC आपको फैमिली पेंशन का भी डिडक्शन मिल जाएगा। Yes, so deduction in respect of family pension भी अब क्या कर दिया गया है, अलाउ कर दिया गया है। तो दो बड़े चेंजेस आए हैं। पहला चेंज आया है स्लैब रेट का, अब स्लैब रेट जो है वो 3 लाख रुपीस से मिलता है। दूसरा, standard deduction and family pension का डिडक्शन 115 BAC को क्या कर दिया गया है, अलाउ कर दिया गया है, राइट। ये आया है आपका दूसरा चेंज, ये आया है आपका दूसरा चेंज। अब आते हैं तीसरे चेंज पे चलते हैं। तीसरा चेंज जो आया है 115 BAC में वो आया है रिबेट के ऊपर। तीसरा चेंज जो आया है 115 BAC में वो आया है रिबेट के ऊपर। ओल्ड स्कीम के अंदर में रिबेट कौन सी इनकम तक के मिलता था, income up to rupees 5 lakh. Old scheme में जो रिबेट मिलता था वो कहां तक के मिलता था, income up to rupees 5 lakh, 5 lakh rupees तक के आपको रिबेट मिला करता था। अंडर 115 BAC इस 5 लाख के रिबेट को 7 लाख पे लेकर के चले गए हैं। अब यहाँ पे रिबेट मिलता है if total income does not exceed 7 lakh. तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त ये बहुत ज्यादा ध्यान में रखना पड़ेगा कि असेसी इज ऑप्टिंग और not opting for the default scheme. अगर असेसी डिफॉल्ट स्कीम के अंदर में जा रहा है तो रिबेट मिलेगा if assessee is individual, he is resident and total income does not exceed 7 lakh. तो ये जो लिमिट है 5 लाख की अंडर 115 BAC अब ये हो चुकी है 7 लाख, और रिबेट का जो लिमिट है ये भी क्या कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। नाउ रिबेट इज 25,000 और 100% of tax payable whichever is lower. तो जहां ओल्ड स्कीम के अंदर में मैक्सिमम रिबेट 12,500 था, under the new scheme rebate is 25,000 rupees to the maximum. And यहां पे भी पॉइंट तो सेम ही है, rebate is not available under long term capital gain under 112A। तो रिबेट 112A से मिलता नहीं, रिबेट 112A से मिलता नहीं। तो ध्यान से सुनिएगा, अभी भी अगर आप ओल्ड स्कीम के अंदर में है rebate 5 lakh, maximum rebate 12,500, under 115 BAC limit is 7 lakh and rebate is 25,000, rebate is 25,000। Yes और नो, राइट। चलिए, ये था तीसरा अमेंडमेंट। तो पहला अमेंडमेंट काय के अंदर में आया है, स्लैब रेट के अंदर में आया है। दूसरा amendment standard deduction and family pension का डिडक्शन मिलना शुरू हो चुका है। तीसरा अमेंडमेंट आया है, रिबेट की जो लिमिट है ये 5 लाख की जगह 7 लाख कर दी गई है एंड रिबेट 12,500 की जगह 25,000 कर दिया गया है अंडर 115 BAC। ये तीन अमेंडमेंट समझ में आए। मैं जा रहा हूं चौथे अमेंडमेंट के ऊपर, that is marginal relief along with the rebate.
Only under the new scheme marginal relief along with the rebate आपको क्या किया गया है, अलाउ किया गया है। तो marginal relief along with the rebate आपको क्या किया गया है, अलाउ किया गया है अंडर द न्यू स्कीम। आइए मैं आपको समझाता हूं ये किस तरीके से क्या किया जाता है, कंप्यूट किया जाता है, ये किस तरीके से देखा जाता है। Yes, rebate under section 87A is subject to marginal relief if net income exceeds 7 lakh but does not exceed seven lakh twenty-seven thousand seven seventy, then tax on such income cannot exceed the amount by which net income exceed 7 lakh. अब देखिए यहाँ पे नीचे आपको स्पेस दिया है प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, तो प्लीज एक बार ध्यान से समझिएगा। सपोज कर दीजिए आपकी टोटल इनकम बनती है सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज, बराबर है। अब अगर हम लोग ओल्ड स्कीम के अंदर में होते, दैट इज ओल्ड तरीके से हम लोग रिबेट कैलकुलेट कर रहे होते, तो टेक्निकली हमें इस पर रिबेट मिलना ही नहीं था। पूरा सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज जो होता था उसके ऊपर आप क्या कर देते थे, टैक्स कैलकुलेट कर देते थे। याद आ रहा है आपको, बराबर है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आप जैसे मार्जिनल रिलीफ निकालते बिल्कुल वैसे ही निकालेंगे। That is total tax up to rupees seven lakh plus total income minus seven lakh, बराबर है। अब सेवन लाख रुपीस तक के आपका जो टैक्स आ रहा है ये क्या हो जाएगा, zero. Why? Because total income does not exceed seven lakh, तो रिबेट मिल करके आपका टैक्स क्या हो जाएगा, zero, plus total income minus seven lakh, मतलब ये कितना हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड। तो आपका टैक्स कितना बन जाएगा सर, ट्वेंटी थाउजेंड। आपका टैक्स कितना बन जाएगा, twenty thousand. Yes, without marginal relief अगर होता, अगर इस रिबेट के साथ साथ मार्जिनल रिलीफ नहीं दिया होता, अगर इस रिबेट के साथ साथ मार्जिनल रिलीफ नहीं दिया होता तो क्या होता, सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे आप टैक्स कुछ इस तरीके से कैलकुलेट कर रहे होते, right, up to three lakh nil, next three lakh पे five percent that is fifteen thousand, next one point twenty lakh पे ten percent that is twelve thousand, और आपका टैक्स बन जाता ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, और इस पे आप निकालते H E C at the rate of four percent, ये बन जाता फोर एट्टी, आपका टोटल टैक्स आता twelve four eighty, sorry one zero eight zero, आपका टैक्स बन जाता two eight zero eight zero. Check कर लो, बराबर। अब आपका टैक्स कितना बनेगा जरा देखिए। अब आपका टैक्स कितना बनेगा सर? अब आपका टैक्स बनेगा 20,000, इसमें एचईसी जोड़ेंगे at the rate of 4%, आपका total tax would be 20,800। तो अगर आपका मार्जिनल रिलीफ नहीं रहता tax would have been 28,080, क्योंकि 7 लाख के इनकम ऊपर चले गए तो टैक्स निकलता था। लेकिन अब उन्होंने रिबेट के साथ साथ मार्जिनल रिलीफ भी दिया है। मार्जिनल रिलीफ का जो फॉर्मूला था वो अपना ही है और आपका tax could not exceed 20,800। But ये जो मार्जिनल रिलीफ है कब तक के मिलेगा? मैक्सिमम आपकी इनकम अगर 7,27,770 के ऊपर नहीं जा रहा तो आपको ये मार्जिनल रिलीफ मिल जाएगा। सॉल्व कर लीजिए ये, है ना बेटा। चलिए तो सर पहला अमेंडमेंट स्लैब रेट चेंज हुआ, दूसरा amendment standard deduction and family pension का डिडक्शन मिलना शुरू हो गया, तीसरा अमेंडमेंट रिबेट की जो मैक्सिमम लिमिट है 5 लाख से 7 लाख पे इंक्रीज कर दी, चौथा अमेंडमेंट अब रिबेट के साथ साथ मार्जिनल रिलीफ भी मिलेगा, that too in new scheme only, old scheme में ऐसा कुछ नहीं होता था। फिफ्थ अमेंडमेंट जैसा कि मैंने कहा था, यहां पे अगर आप 115 बीएसी फॉलो करते हैं, याद दिलाता हूं आपको, अगर इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI, AJP के केस में अगर आपकी इनकम, अगर आपकी इनकम कितने से ऊपर जाती थी बेटा, 50 लाख से ऊपर जाती थी, जो you know surcharge होता था वो 10% होता था। 1 करोड़ से ऊपर जाती थी सरचार्ज 15% होता था, 2 करोड़ से ऊपर जाती थी सरचार्ज 25% होता था, एंड 5 करोड़ के ऊपर जाती थी तो सरचार्ज कितना होता था, 37% होता था। क्या आपको याद है? राइट। अब with effect from Finance Act 2023, the maximum rate of surcharge, the maximum rate of surcharge in case of 115 BAC cannot exceed 25%. तो अगर आप देखेंगे ओल्ड स्कीम में मैक्सिमम रेट ऑफ सरचार्ज आपका आज भी 37% ही है, पर under 115 BAC maximum rate of surcharge जो आ चुका है वो कितना आ चुका है बेटा, 25%। यस, ये सारे अमेंडमेंट्स को विद प्रॉब्लम मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया है, पूरा का पूरा फास्ट ट्रैक के अंदर में, जो एब्सोल्युटली फ्री है। आप मेरे प्लेलिस्ट के अंदर में जा सकते हैं और प्लेलिस्ट के अंदर में आपको ca final and CA inter का डायरेक्ट टैक्स का फास्ट ट्रैक पूरा का पूरा फ्री है, जिसको आप देख सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर CA Vijay Sarda के ऊपर। तो CA Vijay Sarda channel search कीजिए, उसमें प्लेलिस्ट में जाइए, आपको CA final and CA inter का जो फास्ट ट्रैक है ये एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा for the purpose of May 24, November 24।
तो आप उसको देख लीजिए और इनके ऊपर डिटेल्ड प्रॉब्लम्स भी हम लोगों ने वहां पे कवर किए हुए हैं, तो बिल्कुल देखना मत भूलिएगा। साथ साथ में अगर आपने मेरा क्वेश्चनर भी ले रखा है तो क्वेश्चनर के अंदर में भी इसके ऊपर एब्सोल्युटली बहुत सारे क्वेश्चन रखे गए हैं, तो वो भी देख लीजिए। ये अमेंडमेंट वीडियो है और यहाँ पे मैं सिर्फ आपको जो है अमेंडमेंट और कई जगह पे इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या करवाऊंगा, सॉल्व करवाऊंगा। Is that done? तो ये था एक और अमेंडमेंट। तो पांच अमेंडमेंट हुए हैं 115 बीएसी के अंदर में। पहले स्लैब रेट चेंज हुआ है, दूसरा standard deduction and family pension का डिडक्शन मिलना चालू हो गया है, तीसरा रिबेट के लिए जो लिमिट है 5 लाख से 7 लाख हो चुकी है, चौथा आपका यू नो रिबेट के साथ साथ मार्जिनल रिलीफ मिलना चालू हो चुका है, पांचवा आपका क्या हो चुका है sir, maximum rate of surcharge 25% पे रिस्ट्रिक्ट कर दिया है, 37% पे नहीं रखा गया है। Is that done? Right, check कर लीजिए, डन है बेटा। तो अब आते हैं नेक्स्ट अमेंडमेंट के ऊपर। नेक्स्ट अमेंडमेंट है चैप्टर नंबर 1 के अंदर में आपका 115 BAE। ना आपको याद दिला दूं ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम कौन कौन से थे। एक तो 115 BAC था, BAA था, दैट इज एंड BAB था। अगर BAA BAB की बात करें तो हम लोग वो कंपनीज के ऊपर था, one which is for all companies and one which is for manufacturing companies, याद आ रहा है आपको। ठीक उसी तरीके से अब कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए 115 BAD हुआ करता था। अब इस साल से एक नया सेक्शन लाया गया है 115 BAE specifically for cooperative society engaged in manufacturing activity. तो ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी जो एंगेज्ड है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी के अंदर में, इनके लिए स्पेशल रेट ऑफ टैक्स लेकर के आए हैं एंड अगेन स्पेसिफिक बेनिफिट लेकर के आए हैं, तो कुछ डिडक्शन एंड एग्जम्पशन नहीं मिलेंगे। यहाँ पे भी वही चीजें सेम है जो मैन्युफैक्चरिंग में इंक्लूड नहीं होंगी as it is given in for the companies. Yes और नो, राइट। सो सेक्शन किसके ऊपर एप्लीकेबल है? Assessee being cooperative society resident in India and engaged into manufacturing. Yes, tax rate क्या रहेंगे? जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से आने वाला इनकम है ये 17.16% इफेक्टिव रेट से टैक्सेबल रहेगा, जहां पे टैक्स रेट 15%, मैंडेटरी सरचार्ज 10% एंड 4% क्या रहेगा बेटा, एचईसी रहेगा। यस, और अदर देन मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी से आने वाला इनकम 25.168% इफेक्टिव रेट पर रहेगा, जिसमें टैक्स रेट 22% रहेगा, 10% सरचार्ज रहेगा एंड 4% सेस रहेगा। यस और नो? ये ऑप्शन एक बार आपने ले लिया तो आप भैया विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। तो एक बार आपने ऑप्शन एक्सरसाइज कर लिया, बिल्कुल ये विड्रॉल पॉसिबल नहीं है। Point number one. Point number two, point number two sir अगर ये ले लिया तो आपको deduction can not be taken in 115 BAD।
ये ऑप्शन आपको रिटर्न फाइलिंग से पहले सिलेक्ट करना है for the assessment year 24-25। Losses and unabsorbed depreciation अगर इन डिडक्शंस के कारण आया है तो वो कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे। तो सेम वही प्रोविजन जो वहां थी वही यहाँ एप्लीकेबल है। कुछ चीजें मैन्युफैक्चरिंग नहीं मानी जाएंगी, मतलब if the assessee is engaged in these type of businesses तो वो इस सेक्शन का बेनिफिट नहीं ले सकते, मतलब उनको 115 बीएडी में जाना है तो वो जा सकते, बीएई का बेनिफिट नहीं लेंगे। पहला सेम वही जो कंपनीज के लिए भी था, engaged in computer software media in any form, mining will not be treated as manufacturing, conversion of marble blocks into similar blocks, bottling of gas into cylinder, printing of books and any other business as may be notified by government in future, ये सभी क्या नहीं माने जाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग नहीं माने जाएंगे। यस, कुछ एडिशनल कंडीशन है जो इस कोऑपरेटिव सोसाइटी को सेटिस्फाई करनी है। पहला, it must be registered on और after 2023 and should commence the manufacturing before 31 March 2024। तो भैया ये रजिस्टर होनी चाहिए 31 मार्च 2023 के बाद और 2024 से पहले इसने बिजनेस कमेंस कर देना चाहिए। It should not be form by splitting up और reconstruction except in case of 33B। तो भैया ये जो फॉर्म होनी चाहिए ये न्यू कम न्यू कोऑपरेटिव सोसाइटी होनी चाहिए, ये एग्जिस्टिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी का रिकंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए एक्सेप्ट गिवन इन 33B। अब ये 33B क्या है मैं फटाफट ब्रीफ कर देता हूं। सेक्शन 33B आपसे कहता है अगर कोई भी business flood, typhoon, earthquake, civil war, action of enemy के कारण डिस्ट्रक्ट हो गया है और यही बिजनेस आप 3 साल के अंदर में रिवाइव कर देते हैं तो उसे as good as new business माना जाएगा। ऐसे बिजनेस को as good as new business माना जाएगा। तो ऐसे केस में जनरली अगर आपको इस सेक्शन का बेनिफिट लेना है, ये कोऑपरेटिव सोसाइटी नई कोऑपरेटिव सोसाइटी होनी चाहिए या वो कोऑपरेटिव सोसाइटी होनी चाहिए जो फ्लड, टाइफून, अर्थक्वेक के कारण डिस्ट्रॉय हो गई थी और 3 साल के अंदर में आपने उसे रिवाइव कर दिया है। इसके अंदर में जो प्लांट एंड मशीनरी होनी चाहिए ये भी न्यू होनी चाहिए। प्लांट एंड मशीनरी जो होनी चाहिए ये भी न्यू होनी चाहिए। हालांकि दो प्लांट एंड मशीनरी को इंडिया में एज गुड एज न्यू मानेंगे। पहला, अगर value of second hand plant and machinery does not exceed 20% of the total value of plant and machinery, तो जनरली इस बिजनेस में दैट इज कोऑपरेटिव सोसाइटी जो प्लांट एंड मशीनरी भी यूज करेगी ये न्यू प्लांट एंड मशीनरी होना चाहिए except in two case. Situation number 1, second hand लोगे अगर उसकी वैल्यू 20% ऑफ टोटल के ऊपर नहीं जा रही चलेगा, कोई तकलीफ नहीं है, पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, अगर ये फॉरेन से इंपोर्टेड प्लांट एंड मशीनरी है तो इसको एज गुड एज इंडिया में क्या माना जाएगा, न्यू, मतलब फिर उसको ओल्ड नहीं माना जाता, फिर इंडिया में उसको क्या माना जाता है मालिक, न्यू माना जाता है, बराबर है। It should not be engaged in any business other than manufacturing or production of any article or thing, and AO come across any transaction by assessee where profit is generated more than ordinary profit, then AO can club the additional income at the rate of 30%. AO ने असेसमेंट किया और उसने पाया कि भैया अगर कोई नॉन कंप्लायंसेस है तो ऐसी इनकम को वो 30% पे क्या कर देगा, टैक्स कर देगा। यस और नो?
सो सिंपल है, सिंपल है। अगर असेसी एंगेज्ड है काय में बेटा, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर में, असेसी कौन होना चाहिए, cooperative society resident in India, तो इनके लिए भी सेम वो जो कंपनीज के लिए रेट था, कट कॉपी पेस्ट यहाँ पे आप लेकर के आ जाइए। सेक्शन पूरा का पूरा सेम है, वो कंपनीज के लिए था, ये किसके लिए है, cooperative society engaged in manufacturing. तो बिल्कुल सेम प्रोविजन है, टेंशन का काम नहीं है। यस, बिल्कुल सेम प्रोविजन है, टेंशन का काम नहीं है। हियर चैप्टर नंबर वन के अमेंडमेंट्स जो है ये हमारे क्या होते हैं बेटा, ओवर। यस डन है बेटा। चलो तो सर नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर आते हैं, इनकम टैक्स अथॉरिटीज। अब देखिए एक अमेंडमेंट है जो ऑलमोस्ट बहुत सारे सेक्शन के अंदर में कॉमन हुआ है, तो हमने यहाँ पे एक कॉमन अमेंडमेंट लिखा है। ये जो अमेंडमेंट हुआ है ये मल्टीपल सेक्शंस में एक साथ हुआ है, राइट। सेक्शन 116 जो बात करता है इनकम टैक्स अथॉरिटी, सेक्शन 119 जो पावर करता है पावर ऑफ सीबीडीटी, सेक्शन 154 जो बात करता है रेक्टिफिकेशन की, सेक्शन 246 जो बात करता है आपके सीआईटी अपील की, सेक्शन 249 जो अगेन बात करता है आपके अपील्स की, सेक्शन 158, 158 ए राइट्स ऑफ अपील के अंदर की बात करता है। इन सभी जगह पे जहां जहां पे भी सीआईटी अपील लिखा है वहां पे एक और अथॉरिटी ऐड कर दी गई है, जेसी अपील। तो इन सारे सेक्शन में जहां जहां पे भी वर्ड सीआईटी अपील you know appear हो रहा है, एक कॉमन अमेंडमेंट इन सभी सेक्शन के अंदर में आया है, और वो है कि यहाँ पे अब सीआईटी अपील के साथ साथ ज्वाइंट कमिश्नर अपील भी वर्ड क्या हो चुका है, ऐड हो चुका है। तो ये एक अमेंडमेंट आपको इतने सारे सेक्शंस में एक साथ दिखेगा। टू कट इट शॉर्ट हमने एक ही साथ में सब कुछ लिख दिया कि इतने सारे सेक्शंस के अंदर में जहां जहां पे भी सीआईटी अपील वर्ड अपीयर हो रहा है, अब जेसी अपील वर्ड भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। अब जेसी अपील वर्ड भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका return of income. Return of income के अंदर में भी क्या हुआ है, अमेंडमेंट हुआ है। जैसे कि मैं आपको याद दिला दूं, आपका आधार और पैन लिंक करने की लास्ट डेट क्या थी? आपके आधार और पैन को लिंक करने की लास्ट डेट थी पहले तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, फिर नोटिफिकेशन आया था, इस डेट को कर दिया गया था थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, और फिर इसे एक्सटेंड करके कर दिया गया था thirty first sorry thirty June 2023। Thirty June 2023 तक के आपका आधार और पैन जो था ये इंटरलिंक हो सकता था विदाउट एनी फीस, बराबर है। आधार और पैन को अगर लिंक नहीं करते थे तो ऐसे केसेस के अंदर में आपका जो पैन था ये क्या हो जाता था, इनऑपरेटिव हो जाता था। तो अब अमेंडमेंट आया है कि अगर आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाए तो प्रोसेस क्या है, उसे वापस ऑपरेशन में लाने का प्रोसेस क्या है, और जब जब पैन इनऑपरेटिव रहेगा तो उस टाइम पे कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। मुझे लगता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये अमेंडमेंट आपको पूछा जा सकता है फाइनल लेवल पे, तो प्लीज इस पे फोकस करना। तो भैया ये जो अमेंडमेंट है, ये जो अमेंडमेंट है या इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस इस सेक्शन के अंदर में लिखे हुए हैं, ये होंगे विथ इफेक्ट फ्रॉम 1/7/2023। तो 1/7/2023 से क्या होगा, इसका इंपैक्ट आने वाला है।
तो अगर आपने 30 जून 2023, दैट इज 30 जून 2023 तक के आपका आधार और पैन इंटरलिंक नहीं कराया है तो आपका जो पैन है ये इनऑपरेटिव हो जाएगा। And if you wish to operate your PAN again then you have to pay a fees of rupees 1000 under section 234H। तो आपको अगर आपका पैन वापस से इनऑपरेटिव करवाना है, 1000 रुपीज का फीस आपको क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा। Point number 1। Point number 2, जैसे ही आप ये 1000 रुपीज का फीस देंगे और रिक्विजिट, अ, डिटेल्स अपलोड करेंगे, वैसे ही आपका पैन को ऑपरेटिव होने की प्रोसेस चालू हो जाएगी। It will take 30 days to you know again make your PAN reoperative. तो आपके पैन को अगर रीऑपरेटिव करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा सर, 30 डेज, अ, का वेट करना पड़ेगा और 30 डेज में आपका क्या हो जाएगा, पैन एक्टिवेट हो जाएगा फीस भरने के बाद। तीसरा कॉन्सिक्वेंसेस, जब तक आपका जो पैन है ये इनऑपरेटिव होता है कोई भी रिफंड आपको इशू नहीं किया जाएगा। इस रिफंड पे अगर आपको सरकार की तरफ से कोई इंटरेस्ट आता है तो ये इंटरेस्ट भी नहीं मिलेगा। और क्योंकि आपका पैन इनऑपरेटिव है, TDS and TCS would be deducted at higher rate. TDS and TCS would be deducted at higher rate. So if owing to non-linking of PAN and Aadhaar before the notified date, what was the notified date? Notified date was 36/2023. The PAN of such person would become inoperative and he would be liable to pay a fees of rupees 1000 under 234H. If payment of fees, his PAN would become inoperative within 30 days from the date of intimation of his Aadhaar number. तो जैसे ही आप अपना you know पैन इंटीमेट करते हैं, फीस भर देते हैं, काम खत्म हो जाएगा सर। आपको क्या हो जाएगा, आपका पैन वापस से इनऑपरेटिव हो जाएगा within 30 days of payment of fees. A person whose PAN has become inoperative would be liable for following further consequences. पहला, no refund will be granted, interest would not be payable on such refund, TDS TCS shall be deducted or collected at a higher rate, shall be deducted or collected at a higher rate. तो ये थे आपके income tax authority and return of income से रिलेटेड अमेंडमेंट। चलिए सर, नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है असेसमेंट प्रोसीजर से रिलेटेड। असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर में मल्टीपल सेक्शंस के अंदर में अमेंडमेंट है और इनमें से मुझे कौन से इंपॉर्टेंट लगते हैं जो मैं आपको फटाफट बता दूंगा। सबसे पहला जो मुझे लगता है कंपलसरीली आपको आ सकता है वो है 142 2A स्पेशल ऑडिट। आप सभी को पता था स्पेशल ऑडिट करवाना पड़ता है, कब कब करवाना पड़ता है याद करके देखिए, multiplicity of transaction, nature of business, volume of business, याद आ रहा है क्या, राइट? तो ऐसे केस में आपको क्या करवाना पड़ता था, स्पेशल ऑडिट करवाना पड़ता था। स्पेशल ऑडिट कौन करता था, चार्टर्ड अकाउंटेंट करता था। Only can be done only after the permission from PC और सीआईटी। 180 डेज के अंदर में स्पेशल ऑडिट करना होता था और अपनी रिपोर्ट एओ को क्या करना पड़ता था, सबमिट करना पड़ता था। याद आ रहा है ऐसा सब कुछ? यस। अब स्पेशल ऑडिट जो होता था ये सिर्फ क्या होता था, इन स्पेशल एक्टिविटीज के लिए ही किया जाता था। For the first time by finance act 2020 इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए भी स्पेशल ऑडिट क्या किया जा सकता है, रिकमेंड किया जा सकता है। आप सभी को पता है, हम सब लोगों ने आर्टिकलशिप करी है और आर्टिकलशिप के अंदर में हमारे को भी पता है कि फाइनली चीजें कहाँ एडजस्ट होती है, स्टॉक के अंदर में, यस और नो। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इस नीश को पकड़ लिया और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट अब कहता है कि हम लोग इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए क्या कर सकते हैं, स्टॉक ऑडिट का ऑर्डर दे सकते हैं। और ये जो स्टॉक ऑडिट है इसको कंडक्ट कौन करेगा सर, सीएमएज इसको कंडक्ट करेंगे। तो सीएमएज को ये पावर मिल चुका है सेक्शन 142 2A के अंदर में कि अगर इन्वेंट्री वैल्यूएशन से रिलेटेड ऑर्डर आता है तो इन्वेंट्री वैल्यूएशन से रिलेटेड स्टॉक ऑडिट कौन करेगा, सीएमए करेगा, राइट। तो बाकी सारे जो स्पेशल ऑडिट है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा, इन्वेंट्री वैल्यूएशन से रिलेटेड जो स्पेशल ऑडिट है ये सीएमएस करेंगे। अगेन इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए भी जो स्पेशल ऑडिट का ऑर्डर आना चाहिए ये अप्रूव्ड होना चाहिए सीसीआईटी या सीआईटी द्वारा। तो special audit can be done for inventory valuation also by CMAs with the prior approval of CCIT और सीआईटी, बराबर है। अच्छा, अब क्योंकि स्पेशल ऑडिट होगा, जब जब स्पेशल ऑडिट होता है उतना टाइम लिमिट जितना स्पेशल ऑडिट में यूज हुआ है उतना आपके टाइम पीरियड को एक्सटेंड करके मिलता है इन कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट। तो कंप्लीशन ऑफ असेसमेंट का जो टाइम लिमिट है वो एक्सटेंड हो जाता है जितना पीरियड आपने स्पेशल ऑडिट के लिए यूज किया होगा। ठीक उसी तरीके से अब जितना पीरियड इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए यूज होगा वो भी तो एक्सक्लूड करने का, वो भी तो एक्सक्लूड करना पड़ेगा from the overall time limit to pass the order. तो सेक्शन 153 आपको बताता है time limit to pass the assessment order. अब जितना पीरियड इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए यूज हुआ है उतना पीरियड आपको और क्या किया जाएगा, एक्सटेंड करके मिलेगा। तो इस चक्कर में सेक्शन 153 में भी अमेंडमेंट हुआ, The time limit to complete the assessment shall exclude the period for inventory valuation. Yes, the period for inventory valuation. तो क्या अमेंडमेंट है? अमेंडमेंट सिंपल सा है। पहला, अब इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए भी क्या किया जा सकता है, you know special audit order किया जा सकता है। इन्वेंट्री वैल्यूएशन कौन करेगा सर? सीएमए करेगा, राइट। टाइम लिमिट्स के बारे में इन्होंने कुछ नहीं कहा, टाइम लिमिट्स जो है ये आपको ऑर्डर में लिखा होगा। इसका मतलब सीसीआईटी और सीआईटी का अप्रूवल जरूरी है और जितना टाइम इन्वेंट्री वैल्यूएशन के लिए लगेगा उतना टाइम आपको overall time limit to complete the assessment में इंक्रीज करके दे दिया जाएगा। तो सिमिलर अमेंडमेंट कहाँ हुआ, 153 के अंदर में भी हुआ। I think you got this point. Yes, next amendment आता है सेक्शन 153 सबसेक्शन 1 के अंदर में। सेक्शन 153 किस बारे में बात करता है? Time limit to complete assessment. So 153 के अंदर में एक अमेंडमेंट हुआ है इन्वेंट्री वैल्यूएशन से, दूसरा अमेंडमेंट हुआ है time limit to complete the assessment. Yes, section 143 और 144 का जो टाइम लिमिट है टू कंप्लीट द असेसमेंट, ये पहले हुआ करता था 9 months from the end of relevant assessment year. इस साल ये टाइम लिमिट को बढ़ा करके कर दिया गया है 12 months from the end of relevant assessment year, right. तो ये जो अमेंडमेंट है ये रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट है, असेसमेंट ईयर 22-23 से ये आपके ऊपर एप्लीकेबल है। अब 143 144 को कंप्लीट करने का टाइम लिमिट जो है ये 12 months from the end of relevant assessment year होगा। तो the assessment order can be passed within the period of 12 months from the end of relevant assessment year. Yes, ये भी एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है जो आपको क्या है आ सकता है।
राइट। ये भी एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है जो आपको आ सकता है। Next third amendment in the 153 section, subsection add हुआ है 153 3A, सबसेक्शन ऐड हुआ है 153 3A। यस, मान लीजिए अगर आपका कोई असेसमेंट पेंडिंग है और उसी टाइम पे आपका सर्च कंडक्ट हो जाता है, मान लीजिए कोई असेसमेंट पेंडिंग चल रहा है, उसी टाइम पे आपका क्या हो जाता है, सर्च कंडक्ट हो जाता है या सर्वे कंडक्ट हो जाता है, तो time limit to complete the assessment 12 month से इंक्रीज हो जाएगा। ठीक उसी तरीके से जैसे अगर ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट है तो टाइम पीरियड 12 मंथ से इंक्रीज हो जाता है। ठीक उसी तरीके से अगर कोई असेसमेंट पेंडिंग है और उसी दौरान सर्च एंड सर्वे हो जाता है तो आपका जो time limit to complete the assessment है वो भी क्या किया जाएगा, 12 मंथ से इंक्रीज हो जाएगा। तो वेयर द असेसमेंट और reassessment is pending as on the date of search, then time limit to pass the order shall be extended by 12 months, shall be extended by 12 months. Are you getting the point? Check कर लो, डन है सर। नेक्स्ट अमेंडमेंट आया है सेक्शन 148 के अंदर में और ये बड़ा अमेंडमेंट है। सेक्शन 148 क्या था पहले याद दिला देता हूं थोड़ा सा। सेक्शन 148 क्या था पहले याद दिला देता हूं थोड़ा सा। सेक्शन 148 बात करता था आपसे कि अगर आपको इनकम एस्केपिंग असेसमेंट करना है तो एओ आपको नोटिस देता था and you had to file the return upon such notice, ताकि आपका इनकम एस्केपिंग असेसमेंट किया जा सके। याद आ रहा है आपको? So in order to complete the assessment under 147, the AO used to give you notice under 148 and require the assessee to file the return within the specified time as mentioned in the notice. अब ये 148 का जब भी नोटिस होता था इसके बाद असेसी को रिटर्न भरना पड़ता था, लेकिन ये रिटर्न कितने टाइम में भरना है इसकी कोई टाइम लिमिट लिखी नहीं होती थी, इसकी कोई टाइम लिमिट नहीं लिखी हुई थी। यस, अब ये तो क्लियर था 148 का नोटिस जैसे आया असेसी रिटर्न भरेगा, लेकिन असेसी रिटर्न कब तक भरेगा इस बारे में कोई टाइम लिमिट लिखी हुई नहीं थी और फाइनेंस एक्ट 2023 ने ये टाइम लिमिट बता दिया। टाइम लिमिट क्या है sir? 3 months from the end of the month in which notice is issued. जैसे ही आपको 148 का नोटिस इशूड होगा उस मंथ के एंड से 3 मंथ के अंदर में असेसी को क्या करना पड़ेगा, रिटर्न भरना पड़ेगा in the prescribe form, return भरना पड़ेगा इन द प्रिस्क्राइब फॉर्म। और ये रिटर्न जो आप सबमिट करेंगे लॉ अज्यूम करेगा this return is filed under section 139, ताकि आगे के असेसमेंट प्रोसीजर कंप्लीट हो पाए। अगर आप असेसमेंट को बहुत डिटेल में पढ़ना चाहते हैं और बहुत मजे के साथ इंटरलिंकिंग के साथ पढ़ना चाहते हैं, मेरा पूरा CA final direct tax for May 24 attempt का जो आपका फास्ट ट्रैक बैच है ये पूरा का पूरा फ्री हम लोगों ने यूट्यूब के ऊपर डाला है। CA Vijay Sarda channel search करना है, प्लेलिस्ट में जाना है और वहां पे आपको 36 लेक्चर के अंदर में पूरा डायरेक्ट टैक्स कवर करके रखा है अलॉन्ग विद द प्रॉब्लम, तो वहां पे आप देख सकते हैं। यस, चेक कीजिए। Notice for income escaping assessment require the assessee to file return of income. Now this return shall be filed within 3 months from the end of the month in which notice is issued or such further period as AO may allow on an application in this regard. If the return is furnished beyond that period, return is not deemed to be filed under section 139.
यस, तो भैया अगर आपने ये रिटर्न फाइल कर दिया विद इन द टाइम जो 3 मंथ्स के अंदर है, ये माना जाएगा रिटर्न इज फाइल्ड अंडर 139, और अगर आपने ये रिटर्न फाइल नहीं किया तो फिर माना जाएगा return is not filed and you will be treated as in default. Yes और नो? तो अगर आप देखेंगे ये जो चारों अमेंडमेंट आए हैं, ये चारों के चारों अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है असेसमेंट प्रोसीजर चैप्टर से जो आए हैं, ये चारों के चारों जो है, अ, अमेंडमेंट, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। यस, अब आते हैं लास्ट अमेंडमेंट के ऊपर असेसमेंट प्रोसीजर के। असेसमेंट प्रोसीजर का जो लास्ट अमेंडमेंट है ये आया है सेक्शन 151 के अंदर में। सेक्शन 151 आपको क्या करता है, पाव-, बताता है, पावर देता है कि who will sanction the order for the purpose of income escaping assessment. तो इनकम एस्केपिंग असेसमेंट के लिए हायर अथॉरिटीज का क्या लेना पड़ता है, अप्रूवल लेना पड़ता है। तो अप्रूवल के अंदर में ध्यान से समझिएगा, अप टू 3 इयर्स आप पीसीआईटी, पीडीआईटी, सीआईटी या डीआईटी का अप्रूवल ले सकते हैं। और अगर आप 3 इयर्स टू 10 इयर्स तक के जा रहे हैं तो आपको पीसीआईटी, पीडीआईटी, पीसीआईटी का अप्रूवल लेना पड़ता है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, पीडीआईटी वर्ड को कट कर दिया गया है और यहाँ पे सीसीआईटी और डीजीआईटी रखा गया है। तो अब आप अगर 3 साल से ज्यादा का इनकम एस्केपिंग असेसमेंट ओपन करना चाहते हैं, पीडीआईटी अब ये ऑर्डर इशू नहीं कर सकता, तो ये पावर सिर्फ PCIT, that is principal chief commissioner of income tax, chief commissioner of income tax, director general of income tax, इन्हीं के द्वारा ये क्या हो सकता है, इशू हो सकता है। राइट, चेक कर लीजिए। तो यहां से पीडीआईटी जो वर्ड है ये क्या कर दिया गया है, कट कर दिया गया है। Not a relevant one. आप असेसमेंट प्रोसीजर में ये चार ही अमेंडमेंट है जिसको बहुत अच्छे से याद रखेंगे। Is that done? Check कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है आपका सर्च एंड सीजर से। सर्च एंड सीजर के अंदर में एक ही अमेंडमेंट हुआ है सेक्शन 132 के अंदर में, जो बहुत रिलेवेंट भी बनता है। देखिए सर्च एंड सीजर जो कंडक्ट करते हैं वो रिलेवेंट ऑफिसर्स करते हैं जो वहां पे सेक्शन 132 के अंदर में प्रिस्क्राइब है। इसके सबसेक्शन 2 में अमेंडमेंट किया है और कहा गया है कि जो ऑथराइज्ड ऑफिसर है वो कुछ और ऑफिसर्स की सर्विसेज को ले सकता है। वैसे पहले भी ये सर्विसेज जब भी सर्च कंडक्ट होता था वो लेके ही जाते थे, बट अब सेक्शन ने स्पेसिफिकली लिख दिया है कि ऑथराइज्ड ऑफिसर इन लोगों की भी मदद ले सकता है while completing the search. Let's check. The authorized officer may requisition the service of a police officer or the officer of central government or the both. तो पुलिस ऑफिसर क्यों भैया? सर्च के दौरान क्या होता है, कई लोग, यू नो मारामारी पे उतर आते हैं, तो पुलिस ऑफिसर्स लिया जा सकता है, male female as a case में भी। Other officer of central government को लिया जा सकता है या दोनों को भी लिया जा सकता है। फर्दर एनी पर्सन और entity As may be approved by CCIT और पीसीआईटी। अब ये अदर पर्सन और एंटिटी कौन है? कई बार वैल्यूएशन ऑफिसर को लेकर के जाते हैं तुरंत वैल्यूएशन करने के लिए ताकि पंचनामा बन जाए। आपको अगर याद हो तो सर्च एंड सीजर में हम लोगों ने बहुत डिटेल्ड के अंदर में इसको डिस्कस किया हुआ है, राइट। उसके बाद में, अ, यू नो इंजीनियर्स को लेकर के जाते हैं, फिर, अ, थर्मल, अ, जो लोग चेकिंग करते हैं उनको लेकर के जाते हैं ताकि दीवार और अदर चीज के अंदर में कुछ छुपाया हो तो। तो ऐसे पर्सन को भी अगर सीसीआईटी, डीजीआईटी या, अ, प्रिंसिपल डीजीआईटी अप्रूव कर देता है तो आप इनको भी लेके जा सकते हैं। To assist him for all और any of the purpose and it shall be duty of such officer to comply with such order. और ऐसा अगर किसी को अप्रूव किया है तो उस ऑफिसर की ड्यूटी होगी कि इस ऑर्डर को क्या करना है, कंप्लाई करना है। तो छोटा सा अमेंडमेंट है, मुझे ऐसा लगता है कि शायद पूछा जाए तो एमसीक्यू के अंदर में पूछा जाए, अदरवाइज पूछा भी नहीं जाएगा। Just check. चलिए नेक्स्ट अमेंडमेंट्स की ओर आते हैं और पीजीबीपी के अमेंडमेंट्स हम लोग अब देखना चालू करते हैं। अब ये पीजीबीपी के अमेंडमेंट्स में सबसे पहला अमेंडमेंट आया है सेक्शन 28 के अंदर में। यस, एक बात आप याद रखें, अगर आपने मेरा रेगुलर क्लास लिया हुआ है या आपने फास्ट ट्रैक्स भी देखे हुए हैं, राइट, जो यूट्यूब के ऊपर हमने फ्री डाले हुए हैं, तो उनमें ये सारे अमेंडमेंट्स कवर्ड है, आपको इसको अलग से देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। यस और नो? बट फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि आप लोगों ने सिर्फ अमेंडमेंट्स देखने चाहिए तो आप इन अमेंडमेंट्स को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। यस, सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन 28 चार्जिंग सेक्शन की। यस, राइट। अच्छा, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, मैं इसके अभी एक रीजन आपको बता देता हूं। यहाँ पे हम सिर्फ अमेंडमेंट डिस्कस करने वाले हैं। अब अमेंडमेंट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, अमेंडमेंट से रिलेटेड जो पॉइंट्स है, ये हमने डिटेल्ड में क्लास के अंदर में किया हुआ है, चाहे ये रेगुलर बैच बोलो चाहे ये फास्ट ट्रैक बैच बोलो। यस, और इसके अंदर में अभी जो स्टैट्यूटरी अपडेट्स है जो इंस्टीट्यूट ने लाए हैं इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे है, वो सब मैंने इसके अंदर में इंक्लूड किया। तो लेट्स गो फॉर इट। सबसे पहले आता है सेक्शन 28 चार्जिंग सेक्शन। अब ये किस बारे में आपको बात करता है, वैसे मैं आपको बता दूं, any benefit perquisite arising from business और profession shall be treated as PGBP, बराबर है, shall be treated as PGBP. अब अंडरस्टैंड कीजिए, ऐसा मान लीजिए एशियन पेंट्स है, एशियन पेंट्स क्या करता है, विजय हार्डवेयर्स को, विजय हार्डवेयर्स को you know Goa trip provide करता है on achievements of target, on achievements of target. Interlink करके बताता हूं, जरा ध्यान से समझना, राइट। तो हर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या करता है, अपने सेल्स को प्रमोट करने के लिए इस तरह की कोई एक्टिविटी करता है। अब एशियन पेंट वालों के लिए तो ये एक्सपेंसेस है and this expenses is allowed as deduction, बराबर है। लेकिन विजय हार्डवेयर्स वालों के लिए सेक्शन 28 के तहत ये क्या बनेगी बेटा, इनकम बनेगी। और क्योंकि विजय ट्वेंटी, विजय, अ, के हाथ में ये इनकम है, आपको याद होगा there is a section, section 194 R, अगर ये बेनिफिट परक्विजिट की वैल्यू 20,000 रुपीस के ऊपर जाती है तो एशियन पेंट्स को क्या करना पड़ेगा, टीडीएस डिडक्ट करना पड़ेगा। यस और नो?
अब यहाँ पे क्या अमेंडमेंट आया है? ये सेक्शन 28 में कहा गया कि हम इस तरीके के किसी भी बेनिफिट या परक्विजिट को क्या मानेंगे, income, whether they are convertible into money और not, whether they are provided in cash और काइंड। तो किसी भी तरीके से अगर विजय को ये प्रोवाइड किया गया है, अगर यहाँ पे कैश दे देते या विजय को उठा के उन्होंने फॉरेन का ट्रिप दे दिया, दोनों भी केस में ये क्या मानी जाएगी, इनकम मानी जाएगी। So the value of any benefit perquisite arising from business और exercise of any profession, whether convertible into money और not, whether it is in cash, kind और partly in cash, partly in kind, ये क्या मानी जाएगी, इनकम मानी जाएगी विजय के हाथ में एंड चार्जेबल टू टैक्स रहेगी। यस, अब इसी से इंटरलिंक्ड आपका सेक्शन 37 का भी अमेंडमेंट है, इसी से इंटरलिंक्ड है आपका सेक्शन 37 का भी अमेंडमेंट। आप सभी को पता होगा मेडिकल कंपनीज जो होती थी ये बहुत सारे फ्रीबीज देती थी डॉक्टर्स को, राइट। सो मेडिकल कंपनी को इमेजिन कीजिए, जहां पे एशियन पेंट्स की जगह इमेजिन कर लीजिए रेनबैक्सी को, बराबर है। सपोज कर लीजिए रेनबैक्सी डॉक्टर विजय को क्या प्रोवाइड करती है, उनको बोलती है कि भैया हम आपको थाईलैंड का ट्रिप देंगे, बराबर है, हम आपको थाईलैंड का ट्रिप देंगे, आप हमारी दवाइयां क्या करें, रिकमेंड करना चालू करें। सपोज विजय ने ऐसा किया और रेनबैक्सी की तरफ से क्या आ गया, विजय को ऐसा कोई बेनिफिट भी आ गया। अब, अब ध्यान से समझिएगा इशू क्या है। Doctor Vijay code of conduct के अंदर में आता है, doctor medical professional code of conduct के अंदर में आता है। अब doctors, CA, CS, CMA, advocates, इनके कोड ऑफ कंडक्ट इन्हें किसी भी तरीके के गिफ्ट या परक्विजिट लेने से मना करते हैं। मतलब doctor, CA, CS, CMA, advocates can not accept any gift from their client, right, can not accept any gifts from their client as a restriction from their code of conduct. अब आप सोच करके देखिए, जब लेने वाला ही इसे रिसीव नहीं कर सकता तो देने वाले के लिए ये एक्सपेंसेस बोल करके डिडक्शन मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? नहीं मिलना चाहिए। एशियन पेंट्स में ऊपर जो अभी हमने एग्जांपल देखा उनमें कहीं कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं थी, हार्डवेयर के ऊपर ये कोड ऑफ कंडक्ट एप्लीकेबल ही नहीं है, लेकिन जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं इनके ऊपर ये कोड ऑफ कंडक्ट एप्लीकेबल होते हैं। अब कोड ऑफ कंडक्ट के तहत अगर डॉक्टर विजय ले ही नहीं सकता तो रैनबैक्सी उसके दे कैसे सकता है? रैनबैक्सी को इसका डिडक्शन मिलना ही नहीं चाहिए। तो इसीलिए क्या किया, सेक्शन 37 में एक्सप्लेनेशन 3 ऐड किया, कहा कि विजय को अगर इस तरीके का कोई भी बेनिफिट मिल रहा है, राइट, जो Vijay as per their code of conduct and regulation accept नहीं कर सकता, द रैनबैक्सी के लिए ये एक्सपेंसेस बोल करके डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो रैनबैक्सी के लिए ये जो एक्सपेंसेस है ये क्या हो जाएगा सर, डिसअलाउ हो जाएगा if Vijay can not accept as a code of conduct. तो अगर विजय इसे कोड ऑफ कंडक्ट के तहत क्या नहीं कर सकता, एक्सेप्ट ही नहीं कर सकता, तो बस रैनबैक्सी को इस चीज का डिडक्शन नहीं मिलेगा। फर्दर आपको अगर याद हो सेक्शन 37 के अंदर में अगर कोई भी एक्सपेंसेस किया विच इज एन ऑफेंस और is prohibited by law, right, तो वो डिसअलाउ होता था। लेकिन लॉ में ये क्लैरिटी नहीं थी कि you know prohibited by law in India या आउटसाइड इंडिया। और क्लैरिटी देने के लिए उन्होंने कहा any expenses made which is for prohibition of any law राइट, और breach of any law in India और आउटसाइड इंडिया दोनों भी क्या हो जाएंगे, डिसअलाउ हो जाएंगे। ठीक उसी तरीके से कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस भी अगर हो रहा है इन इंडिया या आउटसाइड इंडिया, ये भी क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा। तो चेक कर दीजिए। Expenditure which is an offence prohibited by law shall include an offence which is prohibited by law for the time in force in India और आउटसाइड इंडिया। तो अगर आपने मान लीजिए पेनल्टी पे की है आउटसाइड इंडिया और ये पीएनएल को डेबिटेड है, आप लेंगे नेट प्रॉफिट में फिर से क्या कर देंगे, add back. Next, any benefit or perquisite provided in whatever form to a person whether or not carrying on any business or exercising a profession, and acceptance of such benefit and acceptance of such benefit or perquisite by such person is violation of any law, rules, regulation, guideline for the timing in force governing the code of conduct of such person. अगर सामने वाला इसे as per the code of conduct ले ही नहीं सकता तो फिर सामने वाले को जो पे कर रहा है उसको ये डिडक्शन नहीं मिलेगा, राइट। सो मान लीजिए रैनबैक्सी अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर में फ्रीबीज टू डॉक्टर लिख देती है, पर डॉक्टर कैन नॉट एक्सेप्ट फ्रीबीज, तो ऐसे केस में वो फ्रीबीज का जो भी अमाउंट है वो आपको नेट प्रॉफिट में क्या करना होगा, एड बैक करना होगा। Compounding of offence of any time in India और आउटसाइड इंडिया, अगर compounding of offence in India होता है या आउटसाइड इंडिया होता है, ये भी क्या हो जाएगा सर, डिसअलाउ हो जाएगा। यस, तो this was the amendment with relate to section 37। Next आया है सेक्शन 35 डी। इंस्टीट्यूट ने जो अभी आपका स्टैट्यूटरी अपडेट्स है उसके अंदर में ये लेकर के आया है, यस लेकर के आया है। अब ये अमेंडमेंट क्या कहता है मैं आपको बता देता हूँ, राइट। पॉइंट नंबर पहला, प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर का डिडक्शन सिर्फ रेसिडेंट असेसी को मिलेगा। Section 35 provides amortization of preliminary expenditure incurred by an Indian company और by any person other than company who is resident in India, establishment of business concern और एक्सपांशन देयरऑफ। बराबर। दूसरी बात, दूसरी बात, the assessee has to furnish a statement containing the particulars of expenditure in connection with, right? अब देखिए प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर में क्या क्या आता है। प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर में आता है project report, market survey, you know feasibility report, engineering services. अब क्या होता था, अब तक के सेक्शन 35 डी में हम लोग जब डिडक्शन क्लेम करते थे हमें इसका कोई डिटेल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को देने की जरूरत नहीं होती थी। अगर हम लिख देते थे कि हाँ प्रोजेक्ट रिपोर्ट पे इतना खर्चा हुआ है तो बस उसे क्या कर लिया जाता था, प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर मान लिया जाता था। अब क्या किया गया है कि अब आपको बोला गया है कि अगर आप फिजिबिलिटी रिपोर्ट लेते हैं, मार्केट सर्वे लेते हैं, लीगल एक्सपेंसेस पे इंटर करते हैं, तो आपको इसकी डिटेल्स इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को क्या करनी होगी, देनी होगी। बस अमेंडमेंट इतना सही है। पहला वाला तो खैर अमेंडमेंट ही नहीं है, ये सेक्शन हमेशा से सिर्फ रेसिडेंट के लिए ही था। दूसरा वाला अमेंडमेंट है, अब आप यू नो जो भी खर्चा कर रहे हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर के ऊपर, इसका पूरा डिटेल आपको क्या करना है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सबमिट करना है। तो आपको क्या करना है, पर्टिकुलर सबमिट करने हैं। क्या सबमिट करने हैं, particulars of all the expenditure submit करने हैं, जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट पे आया है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट पे आया है।
मार्केट सर्वे पे आया है, इंजीनियरिंग सर्विस पे आया है, ये सारा आपको क्या करना है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को एक स्टेटमेंट बना के देना है। Eligible, yes, eligible for amortization of preliminary expenditure to prescribe income tax authority in the prescribed form and manner. Accordingly, CBDT has inserted rule 6A triple B to prescribe a statement containing particulars of the above expenditure is required to be furnished 1 month prior to the date of furnishing ROI. और ये सारी डिटेल भी आपको 1 month prior to the date of furnishing ROI क्या करनी है, सबमिट करनी है। यस, तो चेक कर लीजिए क्या किया है। सिर्फ प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर आप जो इनकर कर रहे हैं इसका आपको एक स्टेटमेंट पूरा का पूरा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को देना होगा। डन है बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं सेक्शन 43 बी से रिलेटेड अमेंडमेंट। अब ये सेक्शन 43 बी से रिलेटेड अमेंडमेंट क्या है, ये एमएसएमई से रिलेटेड अमेंडमेंट है और मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये जरूर पूछा जाएगा, आपको ये जरूर पूछा जाएगा। यस, अब ये क्या है जरा ध्यान से देखिएगा। ये कहता है सेक्शन 43 बी क्या कहता है, सेक्शन 43 बी कहता है कि अगर certain payments are made before the due date of filing ROI तो आपको क्या मिलेगा, डिडक्शन मिलेगा। तो अगर कुछ पेमेंट्स की एनलिस्ट देता है वो कि अगर आप क्या कर देते हैं कुछ payments before due date of filing ROI कर देते हैं तो आपको डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। इसी लिस्ट में इस साल एक और ऐड किया गया है, any sum payable to MSME. अब क्या किया गया है, एमएसएमई जल्दी से कैश रिच हो जाए इनके लिए आपको क्या किया गया है, बोला गया है कि अगर आप एमएसएमई को प्रिस्क्राइब डेट से पहले पेमेंट कर देते हैं तो ही डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो ईयर एंड के बाद भले ही आप उनको प्रिस्क्राइब टाइम के अंदर में पे कर दें तो डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। यस राइट। अब ध्यान से सुनिए, any sum payable by assessee, any sum payable by assessee to micro and small enterprises beyond the limit specified in section 15 of the act would be allowed as deduction only in the previous year in which sum is actually paid. तो आप अगर इन डेट्स के अंदर में पे कर देते तो डिडक्शन, नहीं तो डिडक्शन जो रहेगा वो सब्सिक्वेंट ईयर में मिलेगा। जो डिडक्शन रहेगा वो कब मिलेगा, सब्सिक्वेंट ईयर में मिलेगा। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे सेक्शन 15 ने कौन सी लिमिट दी हुई है, सेक्शन 15 क्या बोलता है वो भी देख लेते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे एमएसएमई का जो डेफिनेशन है वो यहाँ पे दिया हुआ है। मुझे नहीं लगता आपको डेफिनेशन को याद करना चाहिए, पर एमएसएमई का डेफिनेशन आपको दिया हुआ है, आप ये देख सकते हैं। सेक्शन 15 ऑफ एमएसएमई एक्ट कहता है if there is a return agreement, बराबर है, payment has to be made within the date written in the agreement, but the overall number of days cannot exceed 45 days. तो अगर मान लीजिए आप 31 मार्च को प्रोविजन कर देते हैं, अग्रीमेंट में लिखा है 15 दिन में पेमेंट करेंगे, आप अगर 15 अप्रैल तक के पे कर देते हैं it will be allowed as deduction, otherwise it will be allowed in the subsequent year, बराबर है। बट ये जो ओवरऑल नंबर ऑफ डेज है ये भी कितने से ऊपर नहीं हो सकता, ये भी 45 डेज के ऊपर नहीं हो सकता। मान लो अगर कोई रिटर्न अग्रीमेंट है ही नहीं तो you have to make within 15 days of the date of invoice. तो इनवॉइस के 15 दिन के अंदर में आपको क्या करना है, एमएसएमई को पे करना है in order to get the deduction. मान लीजिए इनवॉइस ही आ जाता है 31 मार्च का, तो आपको 15 अप्रैल से पहले या फॉर दैट मैटर 14 अप्रैल से पहले आपको क्या कर देना है, पे कर देना है, राइट, तो ही आपको डिडक्शन मिलेगा। अदरवाइज अगर मान लीजिए आप 16 अप्रैल को पेमेंट करते हैं तो डिडक्शन जो रहेगा वो सब्सिक्वेंट ईयर में मिलेगा। डिडक्शन जो रहेगा वो कब मिलेगा, सब्सिक्वेंट ईयर में। मुझे लगता है ये एक अमेंडमेंट जो है ये आपको कंफर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है। Read it once again. Done. आते हैं नेक्स्ट अमेंडमेंट के ऊपर। Next amendment is with respect to 44 AD। 44 AD किस बारे में था? प्रिजम्पटिव इनकम के बारे में था, राइट। अगर असेसी इंडिविजुअल है, राइट, अगर असेसी इंडिविजुअल है या फिर अगर आपको याद आ रहा होगा एचयूएफ है या फिर अगर आपको याद आ रहा होगा फर्म है नॉट एलएलपी, और अगर वो प्रिस्क्राइब बिजनेस के अंदर में होता है तो 8% ऑफ टर्नओवर और 6% ऑफ टर्नओवर आपका क्या माना जाता है, पीजीबीपी माना जाता है। 6% जब पेमेंट आपको अगर व्हाइट में मिला हो और 8% जब पेमेंट आपको ब्लैक में मिला हो, right, that is in cash में मिला हो, नॉट ब्लैक, कैश में मिला हो। अब क्या होता है जरा बात समझिएगा सर, आप इस सेक्शन को तभी ऑप्ट कर सकते थे when turnover does not exceed 2 crore, याद आ रहा है। अब ये टर्नओवर के लिमिट में एक और अमेंडमेंट आया है, 2 करोड़ की जगह 3 करोड़ तक के भी आप क्या कर सकते हैं, 44 एडी को ले सकते हैं। तो if the turnover does not exceed 3 crore you can still take 44 AD, just one requirement, the cash receipt does not exceed 5% of total receipt. The cash receipt does not exceed 5% of total receipt. Simple है। तो जनरली इस सेक्शन का बेनिफिट आप तब ले सकते हैं when the turnover does not exceed 2 crore. Instead of 2 crore turnover will be 3 crore if the cash receipt does not exceed 5% of total receipt. If the cash receipt does not exceed 5% of total receipt. Are you getting the point? Check.
तो any business whose turnover does not exceed 2 crore, बराबर है, any business other than the business referred to in 44A whose turnover gross receipt is not exceeding 3 crore, if the cash receipt is less than 5% of total turnover. So if the cash receipt does not exceed 5% of total receipt, आप 2 करोड़ के जगह 3 करोड़ तक के टर्नओवर के लिए भी 44 AD ले पाओगे। यस और नो? फर्दर एक और अमेंडमेंट दिया गया है, the receipt of amount, right, by a check drawn on a bank or by way of bank draft which is not account pay would be deemed to be received in cash. तो अगर मान लीजिए आप चेक ही दे रहे हैं पर ये अकाउंट पे ही चेक नहीं है, तो ऐसे केस में इसे एज गुड एज क्या माना जाएगा, कैश। तो बियरर जो पेमेंट रिसीव हो रहा है, बियरर, अ, चेक से जो पेमेंट रिसीव्ड हो रहा है वो कैश ही पेमेंट माना जाएगा for the purpose of section 44 AD। ये था सेकंड अमेंडमेंट। थर्ड अमेंडमेंट क्या है? यस, इनकम कितनी होती है? हायर ऑफ इनकम डिक्लेयर्ड और deemed income, 6% of turnover in case the payment is received by account pay check draft और ECS, और 8% इन अदर केस, बराबर है। अब ये जो 6% ऑफ टर्नओवर है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर और before the due date of filing ROI और such higher sum as earned by assessee और 8% ऑफ टर्नओवर, यहाँ पे वर्ड ऐड कर दिया गया है। अब इसका अमेंडमेंट क्या है? ये जो 6% ऑफ टर्नओवर है, ये टर्नओवर हमें कब तक का देखना है? Before the due date of filing ROI का देखना है। मतलब जो टर्नओवर का रिसीट आना चाहिए ये हमें, राइट, टर्नओवर तो आपका 31 मार्च को ही आ जाएगा, पर ये जो, अ, यू नो आपकी एंट्री है, टर्नओवर से रिलेटेड एंट्री है या जो सेल्स है, ये before the date of filing ROI तक का ही हम क्या लेंगे, कंसिडर करेंगे। तो जो भी आपका टर्नओवर है रिसीव्ड हुआ है before the due date of filing ROI और 8% ऑफ टर्नओवर, ये हम क्या करेंगे, कंसिडर करेंगे। तो खैर इसमें इतना बड़ा आपको, अ, यू नो चेंज नहीं आने वाला, क्योंकि मैक्सिमम केस में टर्नओवर हम प्रीवियस ईयर में ही क्या कर लेते हैं, रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो दो जगह अमेंडमेंट हुआ है यहाँ पे, दो बड़े अमेंडमेंट है, ओवरऑल तीन, बट यहाँ पे हम दो ही कंसिडर करेंगे जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। दो के जगह 3 करोड़ तक के भी आप 44 एडी ले सकते हैं if the cash receipt does not exceed 5% of total receipt. दूसरा, अगर आपका अकाउंट पे चेक नहीं है तो ये एज गुड एज कैश माना जाएगा। 44 ADA में भी अमेंडमेंट हुआ है, 44 ADA में भी अमेंडमेंट हुआ है। You can opt for 44 ADA, you can opt for 44 ADA। कब? When that gross receipt does not exceed 50 lakh, 50 lakh की जगह 75 लाख कर दिया गया है, 50 लाख की जगह 75 लाख हो गया है। If the cash receipt does not exceed 5% of total receipt, if the cash receipt does not exceed 5% of total receipt, तो आप 50 लाख की जगह 75 लाख भी ले सकते हैं।
फर्दर सेकेंड अमेंडमेंट यहाँ पे भी कॉमन, बियरर चेक से जो पेमेंट रिसीव्ड होगा वो भी क्या माना जाएगा, एज गुड एज कैश। तो ये थे आपके पीजीबीपी से रिलेटेड अमेंडमेंट, ये थे आपके पीजीबीपी से रिलेटेड अमेंडमेंट। और यहाँ पे हमने क्या कंसिडर कर लिया है, वो अमेंडमेंट भी कंसिडर कर लिए है जो आपके स्टैट्यूटरी अपडेट्स के थ्रू आए हैं। चलिए पीजीबीपी के बाद अब नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है कैपिटल गेन का। पीजीबीपी के बाद अब नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है किसका बेटा, कैपिटल गेन का। So let's go for right, let's go for the amendment under the head of capital gain. Capital gain का सबसे पहला अमेंडमेंट आता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की डेफिनेशन में, शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट की डेफिनेशन में जो आया है because of the amendment in section fifty double A. तो सेक्शन फिफ्टी डबल ए के अमेंडमेंट के कारण आपको section two forty two A short term capital asset की डेफिनेशन में भी क्या मिलता है, अमेंडमेंट मिलता है। याद करके देखिए शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट हम किसको मानते हैं, अगर फाइनेंशियल असेट्स आप ट्वेल्व मंथ्स या कम होल्ड कर लेते हैं तो, राइट। इसके अलावा इमूवेबल प्रॉपर्टी अनलिस्टेड शेयर 24 मंथ्स या उससे लेस होल्ड करते हैं, और अदर असेट्स को आप 36 मंथ्स या उससे कम होल्ड करते हैं तो ये शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट बनता है। याद आ रहा है आपको? याद कर लीजिए और दो पॉइंट, डेप्रीशिएबल असेट जब भी आप सेल करेंगे, राइट, इस पे जो नेचर ऑफ गेन है ये हमेशा शॉर्ट टर्म माना जाएगा। इसी श्रृंखला में एक और चीज ऐड की गई है, मार्केट लिंक्ड डिबेंचर या स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड जब भी आप सेल करेंगे नेचर ऑफ गेन इसे शॉर्ट टर्म माना जाएगा। चलो कम ऑन अगन, तो भैया depreciable asset gain will always be short term capital gain. ठीक उसी तरीके से market linked debenture and units of specified mutual fund will always be short term capital gain, बराबर है। तो सेक्शन फिफ्टी डबल ए में यह कहा गया जिसके कारण शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट की डेफिनेशन में भी अमेंडमेंट आया। अब market linked debenture and units of specified mutual fund पे आने वाला जो गेन है ये हमेशा क्या माना जाएगा, शॉर्ट टर्म माना जाएगा। अब ये अमेंडमेंट आया क्यों था, फिफ्टी डबल ए के कारण ये अमेंडमेंट आया था, सेक्शन फिफ्टी डबल ए के कारण ये अमेंडमेंट आया था। तो चलिए फिफ्टी डबल ए का अमेंडमेंट भी देख लेते हैं। सबसे पहले आते हैं, अगर असेसी ट्रांसफर करता है units of specified mutual fund after one four two thousand twenty three, तो अगर कोई असेसी ट्रांसफर करता है unit of specified mutual fund, अब ये स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड क्या होता है, नीचे लिखा है, आइए देखते हैं। Specified mutual fund means mutual fund where not more than 35% of the total proceeds is invested in the equity share of the domestic company. तो ऐसा कोई भी mutual fund specified mutual fund माना जाएगा, राइट, जिसमें not more than 35% is invested in equity share of a domestic company, right, provided that the percentage of equity holding held in respect of specified mutual fund shall be computed with respect to annual average of the daily closing figure. और ये जो कैलकुलेट किया जाएगा annual average of the daily closing figure के हिसाब से कैलकुलेट किया जाएगा। सीधे शब्द में डेली एवरेज के बेसिस पे ये कैलकुलेट किया जाएगा 35% है या नहीं।
तो स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड ऐसा म्यूचुअल फंड जिसने 35% से ज्यादा का प्रोसीड्स कहाँ इन्वेस्ट नहीं किया हो, इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट नहीं किया हो, या फिर मार्केट लिंक डिबेंचर ट्रांसफर कर देते हैं, right. So gain will always be short term capital gain. Sir full value of consideration क्या पाया जाएगा? अमाउंट रिसीव्ड और रिडम्पशन, जितना भी रिडम्पशन के ऊपर पैसा मिला वही आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हो जाएगा। इसमें से आप कॉस्ट माइनस करेंगे, नेचर ऑफ गेन क्या रहेगा बेटा? शॉर्ट टर्म रहेगा। वैसे भी आप याद करिए डिबेंचर है तो इंडेक्सेशन का बेनिफिट तो मिलने ही नहीं वाला, तो नेचर ऑफ गेन वैसे भी क्या रहना था? Short term. Seventh proviso to section 48 भी याद दिला दूं, STT paid will not be allowed as deduction. STT paid will not be allowed as deduction. This was section 50 double A. Check करो है ना बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। इस साल का कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स 348 है, तो अगर आपने नवंबर 23 एग्जामिनेशन दिया है and you are heading towards May 24 examination, cost inflation index will be 348 instead of 310। Next amendment आता है कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन। अब यहाँ पे सेक्शन 48 के अंदर में एक अमेंडमेंट किया गया है, क्या किया गया है जरा बता देते हैं, राइट। देखिए जब आप कोई भी एसेट एक्वायर करते हैं, मे बी स्पेसिफिकली you know आप लैंड एंड बिल्डिंग की बात कर लेते हैं। लैंड एंड बिल्डिंग पे आप क्या करते हैं, लोन लेते हैं और इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल आता है। इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल जो होता है उसका डिडक्शन आप 24B में क्लेम करते हैं। तो अब तक के क्या होता था, लोग 24B में इंटरेस्ट का डिडक्शन क्लेम कर लेते थे और यही इंटरेस्ट को वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में भी ऐड कर लेते थे। मतलब एक तरफ तो आपने 24B के अंदर में डिडक्शन ले लिया and at the same time आप क्या कर रहे हैं, उसको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है इंप्रूवमेंट में भी ऐड कर दे रहे हैं। तो जो प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट होता था उसको वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में ऐड कर देते थे और जो पोस्ट कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट होता था उसको कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में ऐड कर देते थे। अब कई सालों बाद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझ में आया कि एक ही चीज that is interest on borrowed capital का डिडक्शन जो है ये मल्टीपल जगह पे लिया जा रहा है। सेक्शन 48 में अमेंड किया, कहा कि आपका जो cost of acquisition and cost of improvement है इसके अंदर में हम वो इंटरेस्ट कवर नहीं करेंगे जिसका डिडक्शन आप 24B में क्लेम कर चुके हैं। Seems to be more logical amendment. So cost of acquisition, cost of improvement shall not include deduction claimed in respect of interest under 24B और under the other provision of chapter 6A। अब ये other provision of chapter 6A क्या है, अगर आपको याद दिला दूं तो 80EE और 80EEA दो सेक्शन थे जो 16-17 में अगर आपका लोन पास हुआ है तो आपको 50,000 तक का इंटरेस्ट का डिडक्शन देते थे। ठीक उसी तरीके से 80EEA था जो 19 से लेकर 2022 तक के आपने कोई लोन लिया था तो उसके इंटरेस्ट का डिडक्शन देते थे। तो सीधे शब्दों में आपको कहना चाहूं कि अगर आपने इंटरेस्ट का डिडक्शन लिया है 24B में या चैप्टर 6A के अंदर में तो कॉस्ट या कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में इसका डिडक्शन मिलने वाला नहीं है, इसका डिडक्शन मिलने वाला नहीं है। क्लियर है मालिक ये?
चलो नेक्स्ट, अब अगर आप देखें इन चार अमेंडमेंट में से आपको क्या इंपॉर्टेंट है, देखो एक ये जो नोटिफिकेशन 62 2022 है ये तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है ही। दूसरा आपको अगर देखा जाए तो ये इंपॉर्टेंट है फिफ्टी डबल ए। नेक्स्ट आ रहा है सेक्शन 155 में अमेंडमेंट हुआ है जिसका इंपैक्ट कैपिटल गेन के थ्रू आता है। जरा अंडरस्टैंड कीजिए क्या होता है। आपको अगर याद होगा तो कंपलसरी एक्विजिशन होता है, बराबर है, कंपलसरी एक्विजिशन होता है, असेसमेंट होता है, रीअसेसमेंट होता है। मान लो असेसमेंट या रीअसेसमेंट में आपका जो कैपिटल गेन है, राइट, इसे क्या कर दिया गया, चेंज कर दिया गया। अब मान लो एओ को कोई रेक्टिफिकेशन ऑर्डर पास करना है, rectification order has to be passed within 4 years from the date of order. अब आपने पहले ऑर्डर से 4 साल रेक्टिफिकेशन काउंट कर लिया, इसी बीच 2 साल बाद आपका क्या हुआ, एओ ने अमेंडमेंट ऑर्डर पास कर दिया, changing the capital gain liability. अब जो आपको रेक्टिफिकेशन ऑर्डर का टाइम लिमिट मिलना चाहिए वो आफ्टर 2 इयर्स आपको मिलना चाहिए। भाई सीधी सी बात है ना, आप रेक्टिफिकेशन कब तक कर सकते हो, within 4 years from the end of financial year, जब से ये ऑर्डर पास हुआ है, बराबर। अब पहले ऑर्डर के बाद 2 साल बाद एओ ने क्या कर दिया, कैपिटल गेन की लायबिलिटी चेंज कर दिया। तो अब रेक्टिफिकेशन को जो टाइम लिमिट है वो भी अकॉर्डिंगली चेंज होना चाहिए। रेक्टिफिकेशन का टाइम लिमिट अब न्यू ऑर्डर से आना चाहिए। यही बात को ध्यान में रखते हुए सेक्शन 155 में अमेंडमेंट किया गया। Where assessment is made by AO to amend the order of assessment so as to compute capital gain by taking reduced consideration by any court, tribunal, authority, rectification order shall be passed within 4 years from the end of previous year in which order reducing the compensation was passed, in which order reducing the compensation was passed. तो मुझे ऐसा लगता है ये अमेंडमेंट तो हुआ है पर ये अमेंडमेंट इतना रेलेवेंट नहीं है। नेक्स्ट जो है सिक्स्थ अमेंडमेंट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जम्पशन सीरीज के अंदर में अमेंडमेंट हुआ है। सबसे पहले 54 और 54F में ये कॉमन अमेंडमेंट हुआ है जो आपको याद रखना होगा। इसको डिटेल में पढ़ने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, फास्ट ट्रैक के अंदर में आप जा सकते हैं। वैसे अगर आप रेगुलर क्लास के स्टूडेंट है तो डेफिनेटली हमने ये अमेंडमेंट ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया, आपको ये पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी आप स्पीड में देखना चाहें तो बिल्कुल देख सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं है। सेक्शन 54 और 54F में क्या था पहले ये बता देता हूँ। सेक्शन 54 कहता था अगर कोई रेसिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है and then you acquire a residential house property 1 year before और 2 years after the date of transfer और 3 years in case of construction, amount invested और capital gain whichever is lower is allowed as deduction. Yes और no? But the maximum amount of deduction can not exceed 10 crore. इस साल का अमेंडमेंट है। जनरली आप एक घर, you know, आप कितने घर ले सकते थे? एक। कैपिटल गेन अगर 2 करोड़ से ऊपर नहीं जा रहा तो आप एक की जगह 2 घर भी ले सकते हैं। And this benefit was available only once in a life time. याद आ रहा है आप सभी को? तो अब क्या कहा गया है, जनरली सेक्शन 54 में एग्जम्पशन होता है अमाउंट इन्वेस्टेड और capital gain whichever is lower, but this amount of exemption overall can not exceed 10 crore. तो एक 10 करोड़ का मॉनेटरी कैप लेकर के आया है कि भैया Exemption under the head of capital gain cannot exceed 10 crore in section 54, बराबर है। अब 54F क्या था? 54F था you sell any long term capital asset other than residential house property and you acquire one residential house property. कितना एग्जम्पशन मिलता था? Capital gain into amount invested divided by net consideration, याद आ रहा है? Capital gain into amount invested divided by net consideration. यहां पे भी एक अपर मॉनेटरी लिमिट ला दी गई है 10 करोड़ की। तो अब 54 एंड 54F के अंदर में maximum amount of exemption is 10 crore including the C gas component. तो अब ये क्या है? जनरली जितना अमाउंट हम इन्वेस्ट करते हैं प्लस जितना सी गैस में डिपॉजिट करते हैं, ये दोनों मिला के 10 करोड़ होना चाहिए, ये दोनों मिला के 10 करोड़ होना चाहिए। यस और नो, राइट? एक सेवेंथ अमेंडमेंट आया है, transactions not regarded as transfer. Section 47 enlist करता है ऐसे ट्रांजैक्शंस जो क्या नहीं माने जाते, ट्रांसफर ही नहीं माने जाते। यस, मतलब इन ट्रांजैक्शंस पे कैपिटल गेन नहीं आएगा। यहां पे दो ऐड किए हैं। पहला, any transfer of capital asset being conversion of gold receipt issued by vault manager और conversion of gold electronic receipts into gold. तो भैया ये जो गोल्ड रिसीट्स होती है या इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसीट्स होती है, आपके पास ऑप्शन होता है कि आप इसको काय में कन्वर्ट कर ले, गोल्ड। अब टेक्निकली ये एक एक्सचेंज है, इलेक्ट्रॉनिक रिसीट के जगह आप फिजिकल गोल्ड ले रहे हैं, and exchange was subject to capital gain under section 2 subsection 47 transfer की डेफिनेशन में एक्सचेंज कवर होता था। अब इन्होंने क्या कहा, अगर आप गोल्ड रिसीट के बदले में गोल्ड ले लेते हैं, which was one of the feature of gold receipt, तो आपको क्या करने की जरूरत नहीं है, इस पे कैपिटल गेन देने की जरूरत नहीं है। So conversion of gold receipt into physical gold is not regarded as transfer, not liable to capital gain. Yes, ये हुआ पहला अमेंडमेंट। सेक्शन 47 में ही एक और अमेंडमेंट हुआ है, transfer of interest in a joint venture by public sector company in exchange of a shares of foreign company. अगर मान लीजिए कोई पब्लिक सेक्टर कंपनी है, इसका किसी जेवी में इंटरेस्ट था, ये इंटरेस्ट वो एक्सचेंज कर लेते हैं किसी दूसरे व्यक्ति के साथ, एक्सचेंज में पब्लिक कंपनी को क्या मिलता है, फॉरेन कंपनी के शेयर्स। तो इंडियन कंपनी क्या दे रही है, इंटरेस्ट इन जॉइंट वेंचर, बदले में क्या मिल रहा है, बदले में मिल रहा है फॉरेन कंपनी के शेयर्स। तो ऐसे केस में it is not regarded as transfer, not liable to capital gain. तो any transfer of capital asset being an interest in a JV held by public sector company in exchange of shares of a company incorporated outside India by government of a foreign state in accordance with the law of that foreign state. तो आप इंटरेस्ट इन जेवी ट्रांसफर कर रहे हैं और बदले में फॉरेन कंपनी के शेयर्स ले रहे हैं, it is not regarded as transfer, not liable to capital gain. Check कर लीजिए।
चलो, तो this was the amendment with respect to capital gain. बढ़ते हैं आगे। यस सर, नेक्स्ट आता है टीडीएस का अमेंडमेंट। अब टीडीएस टॉपिक के अंदर में कपल ऑफ अमेंडमेंट्स हुए हुए हैं। टीडीएस जो टॉपिक है इसके अंदर में आपके कपल ऑफ अमेंडमेंट्स है, और ये अमेंडमेंट्स क्या है और किस पॉइंट से रिलेट करते हैं, आइए देखते हैं। अगर हम सबसे पहले अमेंडमेंट की बात करें तो 206 AB से रिलेटेड है। 206 AB क्या था कि अगर आप यू नो जिसको पेमेंट कर रहे हैं वो रिटर्न फाइल नहीं करता, TDS has to be deducted at higher rate. याद आ रहा है आपको, बराबर है। अब यहाँ पे स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में कुछ लोग इंक्लूड नहीं होंगे, तो specified person would not include, right. Generally अगर स्पेसिफाइड पर्सन रिटर्न नहीं भरता पिछले साल के लिए तो टीडीएस जो होता है वो हायर रेट पे कटता है। और जो स्पेसिफाइड पर्सन है इसमें कौन इंक्लूड नहीं होगा? पहला नॉन रेसिडेंट जिसका पीई इंडिया में नहीं है, तो ऐसा नॉन रेसिडेंट जिसका पीई इंडिया में नहीं है वो इसके अंदर में इंक्लूड नहीं होगा। Person who is not required to furnish return of income वो भी इसके अंदर में इंक्लूड नहीं होगा। तो ऐसा नॉन रेसिडेंट जिसका पीई इंडिया में नहीं है वो भी स्पेसिफाइड पर्सन में नहीं आएगा, मतलब उसका जो टीडीएस होगा वो नॉर्मल रेट पे कटेगा। ऐसा पर्सन जिसको इंडिया में रिटर्न भरने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है वो भी इस सेक्शन के अंदर में नहीं आएगा। ऑब्वियस ही बात है, मान लो अगर किसी को रिटर्न भरने की जरूरत ही नहीं थी, राइट, पर 206 AB कहता था कि अगर उसने पिछले साल में रिटर्न नहीं भरा है तो टीडीएस हायर रेट पे काटो। वो आके सरकार को कहता था यार मेरे को रिटर्न भरने का ही रिक्वायरमेंट नहीं है, तुम क्यों जबरदस्ती मेरे पीछे पड़े हो, तुम तो जबरदस्ती मेरा टीडीएस कट कर रहे हो। सरकार ने इस बात को समझा और कहा कि अगर आपको इंडिया में रिटर्न भरने का रिक्वायरमेंट ही नहीं है तो ऐसे केस में हम आपका डबल टीडीएस नहीं काटेंगे, हम क्या करेंगे, आपका नॉर्मल रेट पे ही टीडीएस डिडक्ट करेंगे। तो ये दो पर्सन जो है इनका जो टीडीएस है ये नॉर्मल रेट पे डिडक्ट होगा, ये स्पेसिफाइड पर्सन में नहीं आएंगे। यस, नेक्स्ट आता है सेक्शन 194 BA। सेक्शन 194 BA ये किससे रिलेटेड है? ऑनलाइन विनिंग। अब देखिए कैजुअल विनिंग जो होती थी वो 194 बी और डबल बी के अंदर में आती थी। अगर विनिंग 10,000 से ऊपर जाती थी तो 30% टीडीएस होता था। ये स्पेसिफिक टीडीएस का सेक्शन लाया है ऑनलाइन विनिंग्स के लिए, ये स्पेसिफिक सेक्शन लाया है टीडीएस का ऑनलाइन विनिंग्स के लिए। अब सेक्शन कहता है मान लीजिए कोई भी पर्सन जो पे कर रहा है online winnings, online winnings any amount 30% का इसके ऊपर क्या आएगा, टीडीएस आएगा। तो person responsible for paying any sum in respect of online game to resident oblique non resident right, shall deduct TDS at the end of the financial year at the rate of 30%. Generally TDS has to be deducted at the end of the financial year, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शन भी है। In case where there is a withdrawal from user account during the financial year, TDS has to be deducted at the time of such withdrawal on the net winning compromise in such withdrawal as well as on the remaining amount of withdrawal in the user account. मान लीजिए अगर क्या करते हैं आप अमाउंट विड्रॉ करते हैं, मान लीजिए आप क्या करते हैं अमाउंट विड्रॉ करते हैं ईयर एंड से पहले, तो जो विड्रॉल है ना उसमें जो आपका नेट विनिंग का कंपोनेंट है, नेट विनिंग का कंपोनेंट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। अब आप पूछेंगे सर ये नेट विनिंग का मतलब क्या है? मान लीजिए अगर उसमें जो मेरा कैपिटल सम है ये हंड्रेड रुपीज था, उसके ऊपर टैक्सेबिलिटी नहीं होनी चाहिए ना, तो जो सिर्फ विनिंग का कंपोनेंट है उसके ऊपर क्या होगा, तीस परसेंट का टीडीएस आएगा। Where the winning are wholly in kind or partly in kind or partly in cash and the cash component is not sufficient to meet the liability, तो सामने वाले से हम क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। मान लीजिए ऑनलाइन विनिंग के अंदर में आपने क्या जीता, एक कार जीत ली। अब टेक्निकली कार में से टीडीएस कैसे काटोगे, तो first you will collect the sum from the winner and then you will disburse the winning, then you will disburse the winning. अब आपको पता है you know statutory updates ICAI ने यू नो अपने वेबसाइट पे डाला हुआ है, उन्होंने कुछ सीबीडी से, सीबीडीटी से पूछे हुए जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चंस भी क्या किए, कवर किए हैं। मुझे लगता है आप लोगों के अटेम्प्ट के अंदर में ये पूछे जा सकते हैं, मतलब क्वेश्चन ही डायरेक्टली ये आएंगे सीबीडीटी ने जो पूछे हैं वो वाले, और आपको क्या करना होगा, थियरी लिखना होगा। तो मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि आपको डायरेक्टली यही क्वेश्चंस आएंगे और यही क्वेश्चंस जो है ये आपको कंसिडर करना होगा। सबसे पहले question number one, there are large number of gamers who play with insignificant amount and withdraw also very small amount. Deducting tax under 194 BA for each insignificant withdrawal will increase the compliance for tax deductor. Can there be relaxation in this compliances? अब जरा ध्यान से सुनिएगा। अब कई बार जो होता है वो लोग जो होते हैं बहुत छोटे छोटे पेनी पेनी अमाउंट होती है वो विड्रॉ करते हैं। अब एक सवाल उठा, यार इतनी इतनी छोटी छोटी अमाउंट अगर विड्रॉ करेंगे तो ऐसे केस के अंदर में, क्योंकि लोग क्या करते हैं सिर्फ विनिंग कंपोनेंट बाहर निकाल लेते हैं, तो वो बोलते हैं यार ये विनिंग कंपोनेंट कुछ ईज हो सकता है, नहीं तो कंप्लायंस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। सीबीडीटी ने क्लैरिफाई करते हुए कहा TDS may not be deducted on withdrawal if all of the following conditions are satisfied. TDS नहीं किया जाएगा सेक्शन 194 बीए में अगर ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो। पहला, net winning does not exceed 100 in a month, 100 से ऊपर की विनिंग वो नहीं होनी चाहिए। सर ये तो बहुत छोटी अमाउंट है, हम वैसे डिस्कशन इनसिग्निफिकेंट अमाउंट पे कर रहे हैं, मतलब बहुत छोटी अमाउंट पे कर रहे हैं, तो विनिंग अगर 100 रुपए के ऊपर नहीं जा रही आपका टीडीएस नहीं होगा। Tax not deducted on account of this concession is deducted at the time when net winning comprised in the withdrawal exceed 100 in the same month or subsequent month, or if there is no such withdrawal at the end of the financial year.
बराबर है। इसके ऊपर टीडीएस नहीं डिडक्ट होना चाहिए किसी भी मंथ के अंदर में, अगर ये ओवरऑल अमाउंट 100 से ऊपर नहीं जा रही, चाहे वो इस मंथ की या अगले मंथ की मिला के भी हो या फिर ईयर की मिला के क्यों ना हो। And deductor undertake the responsibility of paying the difference if the balance in the user account is not sufficient to discharge the liability. और साथ साथ में डिडक्टर ने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है कि भले ही ये पैसा विड्रॉ कर रहा है, अगर इसका टीडीएस अमाउंट इनसफिशिएंट हो गया तो वो ये भरेगा। अब देखिए लॉजिकली होता क्या है, सरकार ने निकालने के लिए तो क्या कर दिया है, ये एक प्रोविजन निकाल दिया है, क्लैरिफिकेशन निकाल दिया है, लेकिन no person takes this responsibility कि हाँ अगर यू नो उसके अकाउंट में इनसफिशिएंट हुआ तो हम लोग क्या करेंगे, आपकी लायबिलिटी को फुलफिल कर देंगे, ऐसा कोई नहीं करता, ठीक है। तो इन्होंने बोला है भैया 100 से ऊपर नहीं जा रहा, आपको टीडीएस करने की जरूरत नहीं। साथ साथ में ये विड्रॉल के बाद भी जो अमाउंट बचता है, अगर पेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ले कि हाँ यू नो भले ही इनसफिशिएंट अमाउंट हो जाएगी, बैलेंस हम दे देंगे, तब तो ठीक है, अदरवाइज ये क्या होगा, टीडीएस डिडक्ट होगा ही। Next, when net winning is in kind, how will the tax deduction will be operated? Simple है, पहले पैसे कलेक्ट होगा और फिर ही क्या दिया जाएगा, विनिंग दिया जाएगा। At the outset it may be clarified that when money in the user account is used to buy an item in kind and given to user, then it is the net winning in cash only and the deductor is required to deduct tax at source. However, there would be a situation where the winning in the game is the price in kind. In that situation, it will be operated as under. Accordingly, where the net winning are wholly in kind, partly in cash or partly in kind, but cash is not sufficient to meet the liability of deduction of tax in respect of the whole net winning, in this situation, the person responsible for paying shall, before releasing the winning, ensure that tax has been paid in respect of the net winning. तो वो क्या करेगा, पहले उनसे कलेक्ट करेगा और फिर ही क्या करेगा, डिसबर्स करेगा, रिलीज करेगा। Third, how will the valuation of winning in kind shall be carried out? Winning in kind अगर रहा तो उसका वैल्यूएशन कैसे किया जाएगा? The online game intermediary has purchased the winning before providing it to the user. In that case, purchase price shall be the value of winning. तो उसने परचेज किया होगा तभी विनिंग दिया होगा, तो परचेज प्राइस ही आपका क्या माना जाएगा, विनिंग माना जाएगा। Online game intermediary manufacture such item, in that case price it charge to the customer for such item shall be the value. सीधे शब्दों में फेयर मार्केट वैल्यू जो वो कस्टमर से चार्ज करता है वही क्या माना जाएगा, विनिंग माना जाएगा। Yes, GST will not be included for the purpose of valuation of winning. साथ साथ में सीबीडीटी एक और चीज क्लैरिफाई करता है, इस विनिंग के अंदर में जीएसटी कंपोनेंट इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अमेंडमेंट समझ में आया और केस लॉ समझ में आया सभी को? चलो चेक दिस।
आप लोगों ने पीएम के मुंह से कभी ना कभी तो जरूर सुना होगा महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट या महिला सम्मान स्कीम। 2 साल के लिए आई हुई स्कीम है। 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2025 तक के स्कीम चलेगा, जो मैक्सिमम डिपॉजिट फैसिलिटी अवेल करती है 2 लाख रुपए तक के, और उसके ऊपर जो इंटरेस्ट है ये आपको कंपाउंड होगा क्वार्टरली 7.5% पर एनम के हिसाब से। अब पोस्ट ऑफिस के अंदर में जाकर के ये महिला सम्मान स्कीम को ओपन कर सकते हैं और महिला सम्मान स्कीम के ऊपर आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है ये क्वार्टरली इंटरेस्ट मिल रहा है। पर क्या इस इंटरेस्ट के ऊपर टीडीएस होगा? अमेंडमेंट आया है सेक्शन 194 ए के अंदर में कि जो इंटरेस्ट पोस्ट ऑफिस दे रहा है महिला सम्मान स्कीम के ऊपर, इस पर टीडीएस नहीं होगा। तो no tax under 194A would be deductible by post office on interest paid or credited under this scheme since the amount of interest would not exceed 40,000. Since the amount of interest would not exceed 40,000. तो महिला सम्मान स्कीम के ऊपर जो इंटरेस्ट आ रहा है, इंटरेस्ट आपको क्या नहीं देगा सर, डिडक्शन नहीं देगा, सॉरी इंटरेस्ट के ऊपर आपको टीडीएस नहीं करना है, बराबर। फिर आता है सेक्शन 194N, विड्रॉल इन कैश। आपको याद होगा कि अगर कैश विड्रॉल आपका लिमिट से ऊपर जाता है, दैट इज 2 करोड़ के ऊपर जाता है, तो आपको क्या करना है, टीडीएस करना है। No sorry, I I you know I just change my words. अगर आपका विड्रॉल 20 लाख रुपीस के ऊपर जाता है, अगर रिटर्न नहीं भरा, या 1 करोड़ के ऊपर जाता है, तो 2% इज द टीडीएस, बराबर है। लेकिन अगर रिसिपिएंट कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो ऐसे केस में लिमिट है 3 crore rupees. Yes, if the recipient is cooperative society, TDS तभी होगा when sum exceeds rupees 3 crore, when sum exceeds rupees 3 crore. तो कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए 194N का जो लिमिट है उसको कितना कर दिया गया है, 3 करोड़ कर दिया गया है, बराबर है। नेक्स्ट आता है बेटा सेक्शन 192A। ये जो अमेंडमेंट आया है ये सैलरी से कनेक्ट करता है। यस, सैलरी से कनेक्ट करता है। <clears throat> आरपीएफ का जो फाइनल अमाउंट होता है वो एग्जाम्प्ट होता है। आरपीएफ का जो फाइनल अमाउंट होता है वो एग्जाम्प्ट होता है। तो उन्होंने कहा इस पे टीडीएस भी नहीं लगेगा। Exemption from TDS if employee opt to transfer the accumulated balance to the new employer or it is received due to ill health or contraction or discontinuance business of employment etcetera. देखिए आरपीएफ का जो फाइनल अमाउंट होता है ना वो एग्जाम्प्ट होता है अगर आप कंटिन्यूस 5 साल तक के जॉब कर ले तो, या 5 साल से पहले आप 3 रीजंस की वजह से छोड़ते हैं तो भी वो एग्जाम्प्ट होता है। पहला, अगर आप न्यू एम्प्लॉयर के पास शिफ्ट हुए, आपने न्यू एनपीएस अकाउंट ओपन कर लिया। दूसरा, आपकी इल हेल्थ के कारण छोड़ा आपने। तीसरा, आपने क्या किया, एम्प्लॉयर का बिजनेस ही बंद हो गया था। तो जो फाइनल अमाउंट होता है वो एग्जाम्प्ट होता है। सिंस फाइनल अमाउंट एग्जाम्प्ट है, इस पे टीडीएस होना चाहिए क्या? नहीं। तो उन्होंने कहा अगर आप न्यू एम्प्लॉयर के पास शिफ्ट हो जाते हैं तो भी आपका क्या नहीं होगा बेटा, टीडीएस नहीं होगा। दूसरा, अगर इल हेल्थ के कारण आप छोड़ते हैं और उस टाइम पे आपको आरपीएफ का अमाउंट मिल रहा है तो भी एग्जाम्प्ट होगा। सामने वाले एम्प्लॉयर का बिजनेस ही बंद हो गया तो भी क्या होगा सर, आपको जो अमाउंट मिल रहा है आरपीएफ का वो एग्जाम्प्ट होगा। सिंस अमाउंट इज एग्जाम्प्ट तो इसके ऊपर क्या नहीं करना है सर, टीडीएस नहीं करना है। नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर आते हैं सर, टीसीएस की बात कर लेते हैं। बड़े चेंजेस 206C1G के अंदर में बड़े चेंजेस आए हैं और ये डेट के ऊपर अब आपका पूरा खेल डिपेंड करेगा, किस डेट को दिया उस हिसाब से आपको क्या करना होगा, टीडीएस डिडक्ट करना होगा। मैं चाहता हूं पहले आप इस टेबल को रीड कर लें और उसके बाद ही क्या करें, इस अमेंडमेंट लेक्चर को आगे बढ़ाएं। एक बार पहले रीड कर लो। डन। चलिए, अब आपको पता था you know 206C1G दो तरीके की बातें करता था, एक रेमिटेंस इन फॉरेन कंट्री की बात करता है और दूसरा ओवरसीज टूर प्रोग्राम की बात करता है। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं ओवरसीज टूर प्रोग्राम की। बिफोर 1/10/2023 ऑन और आफ्टर 1/10/2023, पहले ये अमेंडमेंट जुलाई से आनी थी, बाद में ये अमेंडमेंट क्या कर दी गई, अक्टूबर से ला दी गई। बाद में ये अमेंडमेंट क्या कर दी गई, अक्टूबर से ला दी गई। अंडरस्टैंड करते हैं ओवरसीज टूर प्रोग्राम। जब भी आप you know किसी फॉरेन टूर प्रोग्रामर्स के पास जाते हैं, जैसे वीना वर्ल्ड जो आपको एक फॉरेन टूर पैकेज प्रोवाइड करते हैं, राइट। अगर आपने ये पैकेज 1/10/2023 से पहले लिया था तो वो आपको जो भी पैकेज देते थे उसके साथ साथ 5% टीसीएस कलेक्ट करते थे। वो क्या करते थे, 5% टीसीएस कलेक्ट करते थे। 1/10/2023 से इसके अंदर में अमेंडमेंट आया है, टीसीएस 5% लगेगा अप टू 7 लाख रुपीस और 7 के ऊपर जो रहेगा उसके ऊपर लगेगा बेटा 20%। यस, तो पहले क्या होता था, आपने कितने का भी टूर पैकेज लिया 5% वाज अ नॉर्मल रेट। अब क्या कर दिया गया है उन्होंने, उन्होंने कहा कि भैया हम 5% लेंगे अप टू 7 लाख रुपीस और 7 लाख के ऊपर का जितना भी अमाउंट है हम इसके ऊपर क्या लेंगे बेटा, 20%। हम इसके ऊपर क्या लेंगे बेटा, 20%। Is that done? फिर आता है remittance. Remittance is for the purpose of education और मेडिकल ट्रीटमेंट। अगर आपका ये जो रेमिटेंस है ये एजुकेशन या मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए है तो up to 7 lakh there is no TCS, Up to 7 lakh there is no TCS and beyond जो अमाउंट है 7 लाख के एक्सेस में जो अमाउंट है इसके ऊपर 5% टीसीएस आता था। इसके ऊपर क्या आता था बेटा? 5% टीसीएस आता था। अब ये प्रोविजन एज इट इज रखी गई है। तो आप अगर रेमिट कर रहे हैं किसके लिए बेटा? एजुकेशन या मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए कर रहे हैं, up to 7 lakh there will be no TCS. 7 lakh के बियॉन्ड जो है, 7 लाख के बियॉन्ड जो है, राइट, आपको 5% का टीसीएस आएगा। तो लेट से आप 10 लाख रुपए क्या कर रहे हैं, रेमिट कर रहे हैं, 3 लाख के ऊपर 5% का टीसीएस क्या किया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा। अब यही रेमिटेंस जो है ये आपने लोन लेके किया है। मान लो आपने एजुकेशन लोन लिया, एजुकेशन लोन लेकर के आप क्या कर रहे हैं, अमाउंट रेमिट कर रहे हैं, up to 7 lakh no TCS, beyond 7 lakh कितना बेटा, 0.5%, 0.5%। यस। अच्छा जी, मान लीजिए आप रेमिटेंस कर रहे हैं for any purpose other than mention in 1 और 2। मान लो अब आप एजुकेशन या मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए नहीं कर रहे, आप लोन लेके educational पर्पस के लिए नहीं कर रहे, आप किसी भी अदर पर्पस के लिए रेमिटेंस कर रहे हैं, आप किसी भी अदर पर्पस के लिए रेमिटेंस कर रहे हैं, up to 1 October no TCS up to an amount of 7 lakh and 5% if the amount exceed 7 lakh. तो अदर पर्पस के लिए रेमिटेंस हो रहा है, फॉर एग्जांपल लैंड एक्वायर करना है फॉरेन में, उसके लिए रेमिटेंस हो रहा है, 7 लाख तक के कोई टीसीएस नहीं, 7 लाख के ऊपर के अमाउंट पे 5% टीसीएस होता था up to 1/10/2023। With effect from 1/10/2023, up to 7 lakh there will be no TCS, beyond 7 lakh TCS will be at the rate of 20%. तो जो टीसीएस का रेट था अदर पर्पस के लिए उसको 5% की जगह कितना कर दिया गया है, 20% कर दिया गया है। चेक करिए, डन है बेटा। अब अगर आप देखेंगे ये जो 7 लाख का लिमिट था ये था under the liberal remittance scheme of RBI, बराबर। अब इससे रिलेटेड सीबीडीटी ने कुछ फर्दर गाइडलाइंस इशू की और मुझे लगता है कि अगेन ये जो क्वेश्चन आंसर है इसी के ऊपर आपको फर्दर क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो इसको एक बार अच्छे से देखिएगा। पहला, whether the payment through credit card will be counted as LRS। ये जो लिबरल रेमिटेंस स्कीम है, अगर मान लीजिए आप इसमें क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करते हैं इंटरनेशनली, तो क्या वो काउंट होगा? Answer is no. No TCS shall be applicable on expenditure through international credit card while being overseas till the further order. Second question, whether the threshold limit of 7 lakh for TCS to become applicable on LRS applies separately for various purpose like education, health, treatment and other. For example, if 7 lakh under the LRS is made in a financial year for education purpose and other remittance in the same financial year 7 lakh is made for medical treatment and 7 lakh for other purpose, whether exemption of 7 lakh shall be given for each of three separately?
It is clarified that the threshold limit of 7 lakh is a combined threshold limit for the applicability of TCS on LRS irrespective of the purpose of remittance. Thus, in the given example, up to 7 lakh remittance under the LRS during the financial year shall not be liable to TCS. However, subsequent 14 lakh LRS shall be liable for TCS in accordance with the rate applicable to it. तो ये जो 7 लाख का लिमिट है, ये कैसा लिमिट है बेटा? ओवरऑल लिमिट है, चाहे आप एजुकेशन के लिए दो, मेडिकल के लिए दो या अदर पर्पस के लिए दो। Up to 7 lakh there will be no TCS, beyond 7 lakh there will be TCS. Yes, TCS rate would be applicable as under, तो ये वापस से टीसीएस के रेट उन्होंने एक्सप्लेन किए हुए हैं। Question number 3, since there are different TCS rate on LRS for the first 6 month and the next 6 month of the financial year, whether the threshold of 7 lakh for TCS to become applicable applies separately for each 6 month. अब देखिए साल भर में ओवरऑल तीनों कैटेगरी मिला के आपको 7 लाख तक के नो टीसीएस है। तो ये जो 7 लाख है वो पहले 6 month that is April to October अलग, और बाद में 6 month you know October to March अलग, इस तरह से करना है, या साल भर में ओवरऑल 7 लाख काउंट करना है। मतलब 7 लाख हम अप्रैल से काउंट करेंगे या हर पीरियड के लिए अलग करेंगे? No, threshold limit of 7 lakh for TCS to become applicable applies to the full financial year, बराबर है। If threshold has already exhausted, all subsequent LRS whether in the first half or in the second half would be liable to TCS, would be liable to TCS. फिर आता है fourth question, whether the threshold of 7 lakh for TCS to become applicable on LRS applies separately for each remittent through different authorized dealer. अब ये जो 7 लाख रुपए है ये एक ही ऑथराइज्ड डीलर से होना चाहिए या अलग-अलग ऑथराइज्ड डीलर के सात-सात लाख अलग-अलग है? It is clarified that the threshold of 7 lakh is a qua remitter and not qua authorized dealer. Since the facility to provide real-time update remittance is still under the development by the RBI, it is clarified that details of the earlier remittance under the LRS by remitter during the financial year may be taken by authorized dealer through an undertaking at the time of remittance. अभी देखिए कोई रियल टाइम बेसिस तो है नहीं, आरबीआई ने अब तक ये मैकेनिज्म नहीं बनाया है कि रियल टाइम पे आपको पता चल जाए कि किसी और के पास आप 7 लाख करके आए हैं या नहीं करके आए हैं। इसीलिए हर ऑथराइज्ड डीलर को बोला है कि आप क्या करें, एक डिक्लेरेशन ले और डिक्लेरेशन में सामने वाले से क्या करे, लिखा के ले कि इसके पहले आपने कोई यू नो फॉरेन रेमिटेंस किया है या नहीं किया है, और इस डिक्लेरेशन के बेसिस पे वो लोग क्या कर सकते हैं, accordingly TDS deduct, sorry accordingly TCS collect भी कर सकते हैं या नहीं भी कलेक्ट कर सकते।
If the authorized dealer correctly collects the tax at source on the basis of information given in this undertaking, he will not be treated as assessee in default. However, any false information in the undertaking, appropriate action may be taken against the remitter under the Act. फिर फिफ्थ क्वेश्चन आता है, there is a threshold of 7 lakh for remittance under the LRS for TCS to become applicable, while there is another threshold limit 7 lakh for the overseas tour program where reduced rate is applicable. Whether these through these two apply independently? 7 लाख रेमिटेंस के लिए और 7 लाख ओवरसीज के लिए है, ये दोनों मिला के 7 लाख है या ये 7-7 लाख इंडिपेंडेंट है? सर ये दो इंडिपेंडेंट है, ओवरसीज के लिए 7 लाख अलग है और रेमिटेंस के लिए 7 लाख अलग है। रेमिटेंस में तीनों पर्पस के लिए ओवरऑल 7 लाख है। Yes, these two threshold apply independently. Sixth question, a resident individual spent 3 lakh for purchase of overseas tour program from a foreign tour operator and remit money which is classified under LRS. There is no other remittance under the LRS or purchase of overseas tour program during the financial year. Whether TCS is applicable? देखिए, in case purchase of overseas tour program which is classified as LRS, TCS provision for purchase of overseas tour program shall apply and not the TCS provision for remittance. Since the purchase of overseas tour program 7 lakh does not apply, TCS is applicable and tax is required to be collected by seller. In this case, the tax is required to be collected at the rate of 5% since the amount spent on the purchase of overseas tour program during the financial year is less than 7 lakh. The TCS should be made by the seller. Question number 7. There are different rates for remittance under LRS for medical treatment and education purpose and other purpose. What is the scope of remittance under the LRS for medical oblique educational purpose? Sir, remittance for purchase of ticket of a person to be treated medically overseas and for his attendant, for commuting between India and overseas, his medical expenses and other day-to-day expenses. Yes. तो सर अंडरस्टैंड कीजिएगा, ये जो मेडिकल ट्रीटमेंट है इसमें जो आपका ट्रैवलिंग कॉस्ट है ये भी क्या किया जाएगा, इंक्लूड किया जाएगा। तो मेडिकल ट्रीटमेंट शैल इंक्लूड, बराबर है, remittance for purchase of ticket, purchase of ticket के लिए भी जो कॉस्ट है वो भी इसके अंदर में क्या की जाएगी, इंक्लूड की जाएगी।
अगर educational रेमिटेंस है तो remittance for purchase of ticket, tuition and other fees to be paid and other day to day expenses required for undertaking study, ये ओवरऑल इंक्लूड किया जाएगा। मतलब देखिए, नहीं तो लोग क्या कर सकते थे, टैक्स की चोरी कर सकते थे। वो क्या करते थे, रेमिटेंस के लिए सात लाख दिखाते थे, टिकट के लिए अलग से दिखाते थे, वहां पे रहने के डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए अलग दिखाते थे, वहां के ट्यूशन फीस के लिए अलग दिखाते थे। सरकार ने बोल दिया बेटा तुम वहां जा रहे हो उसका भी इंक्लूडेड हो गया एलआरएस दैट इज सेवन लाख के अंदर में, वहां पे ट्यूशन ले रहे हो उसका भी इंक्लूड हो गया, वहां पे डे टू डे एक्सपेंसेस कर रहे हो इसका भी इंक्लूड हो गया। ये सात लाख में सब कुछ इंक्लूडेड है। जहां सात लाख के ऊपर गया आप टीसीएस भर लो और फिर जितना लेके जाना है उतना लेके जाओ। Question number eight, whether purchase of international travel ticket or hotel accommodation on a standalone basis is purchase of a overseas tour program. अगर मान लीजिए हम किसी टूर पैकेज वाले के पास नहीं जाते और हम अपने ही खुद से होकर के वहां पे टिकट और बाकी चीजें बुक करते हैं, तब भी क्या हमें टीसीएस देना होगा? Purchase of only international tickets और only hotel accommodation by itself is not covered within the definition of an overseas tour program, तो वो इसके अंदर में क्लासिफाई नहीं होगा। अगर आपको ओवरसीज टूर प्रोग्राम में क्लासिफाई करना है, आपको एटलीस्ट इनमें से दो चीजें होनी चाहिए। पहला इंटरनेशनल ट्रैवल होना चाहिए, दूसरा होटल अकोमोडेशन होना चाहिए, तीसरा any other expenditure of similar nature होना चाहिए। अगर इनमें से एटलीस्ट दो भी होती है तो ही हम मानेंगे कि ये ओवरसीज टूर प्रोग्राम है। अगर आप सिर्फ टिकट लेते हो, सिर्फ होटल अकोमोडेशन लेते हो, तो ये ओवरसीज टूर प्रोग्राम नहीं मानी जाएंगी। यस सर, यहाँ आपका टीडीएस के अमेंडमेंट्स भी क्या होते हैं सर, ओवर होते हैं। तो मेरे हिसाब से आप ये लिमिट वाला जो टेबल है ये एक बार अच्छे से पढ़ के जाएंगे और इसके नीचे जो क्वेश्चंस दिए हैं ये एक बार अच्छे से पढ़ के जाएंगे। 192 ए नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा, 194 एन भी मेरे को इतना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा, 194 ए आपको आ सकता है, फिर ये ऑनलाइन बेटिंग वाला जो गेम है ये आपको आ सकता है। टीडीएस के अंदर में इतनी चीजें इंपॉर्टेंट है और यहाँ हमारा टीडीएस का अमेंडमेंट भी क्या होता है बेटा, ओवर होता है, including the statutory update which has been given by ICAI. चलिए मालिक, नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है अमलगमेशन एंड डीमर्जर से रिलेटेड। अब ये अमलगमेशन एंड डीमर्जर में दो जगह पे अमेंडमेंट हुआ है, एक हुआ है सेक्शन 72 ए में एंड सेकंड अमेंडमेंट हुआ है सेक्शन 72 डबल ए के अंदर में। अब 72 ए के अंदर में अमेंडमेंट क्या हुआ है, स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट जो है, right. So if the public sector company had a strategic disinvestment, तो इनसे related unabsorbed loss and depreciation हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। अब ये स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट जो था इसके डेफिनेशन को सब्स्टिट्यूट किया गया है एक चार दो हजार तेईस से।
नया डेफिनेशन कुछ एज अंडर है। Strategic disinvestment, strategic disinvestment means sale of share holding by central government और स्टेट गवर्नमेंट और a public sector company in a public sector company which results in reduction of its shareholding to below 51%. हम किसी भी चीज को स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट कहेंगे अगर वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग का जो शेयर होल्डिंग है वो 51% से कम हो जाए। Yes, and transfer of control to the buyer, transfer of control to the buyer may be by central government, state government और बाय ऑल ऑफ देम। तो भैया पहला शेयर होल्डिंग जो होना चाहिए ये 51% से कम होना चाहिए। दूसरा वहां पे एंड लिखा है, दूसरा कंट्रोल भी क्या हो जाना चाहिए, बायर को ट्रांसफर हो जाना चाहिए, तभी हम इसे क्या कहेंगे, स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट कहेंगे। तो what is strategic disinvestment? A transfer of control by central government, state government और public sector company where there is a reduction below 51% and transfer of control to the buyer, इसको हम कहेंगे स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। अब यहां से नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है, यहां से आता है आपका next amendment, right? Where there is a amalgamation sanction and brought to force by central government in case of one or more banking company with another banking institution or any other banking company or company subsequent to strategic disinvestment, where amalgamation is carried out within a period of 5 years from the end of previous year during which such strategic disinvestment is carried out, right? तो जरा ध्यान से सुनिएगा क्या लिखा हुआ है, राइट? इन्होंने लिखा है कि भैया आप अपने लॉसेस को क्या कर सकते हैं, सेट ऑफ कर सकते हैं, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को सेट ऑफ कर दे कर सकते हैं जब अमलगमेशन होता है one public company with another public company, one banking institution with another banking institution, या फिर स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट के बाद में अमलगमेशन होता है within a period of 5 years, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने लॉसेस एंड अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को कैरी आउट कर सकते हैं, सेट ऑफ कर सकते हैं। Check it out. Next amendment आता है सर बिजनेस ट्रस्ट से। बिजनेस ट्रस्ट के अंदर में एक सेक्शन है, section 115 UA, which talks about income of a unit holder. Generally business trust से जो यूनिट होल्डर को इनकम मिलती है वो उसी सेम प्रपोर्शन में की जाती है और उसी हेड में टैक्सेबल मानी जाती है जिस हेड में बिजनेस ट्रस्ट ने कमाया है, बराबर है, right. So any income distributed by business trust to its unit holder shall be deemed to be of the same nature in the same proportion in the hands of unit holder as it has been received accrued to a business trust. तो बिजनेस ट्रस्ट को जैसे ये अक्रू हुई है, रिसीव हुई है, ये उसी प्रपोर्शन में उसी नेचर में मानी जाएगी किसके हाथ में, यूनिट होल्डर के हाथ में। पर ये सही नहीं है। देखिए इसमें एक टेक्निकल डिफिकल्टी है। टेक्निकल डिफिकल्टी क्या है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो सबसेक्शन 3A यहाँ पे अमेंड किया गया है। उन्होंने कहा ये जो प्रोविजन है, जो अबव प्रोविजन है, ये 56 टू 10 में टैक्सेबल जो होता है अमाउंट यूनिट होल्डर के हाथ में, उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है।
अब 56(2 क्या कहता है, जरा ध्यान से सुनिए। 56(2 कहता है any specified sum received by unit holder from business trust with respect to unit held by him during the previous year shall be taxed as under. अब देखिए होता क्या है, अगर मैं बात करूं जो इनकम 1023 एफसी में टैक्सेबल होती है that is dividend and interest income. जो इनकम टैक्स होती है 1023 एफसीए के अंदर में दैट इज रेंटल इनकम। ये तो आप उसी प्रपोर्शन में मानो ठीक है, बराबर है, लेकिन जो आपको एड ऑन बेनिफिट मिल रहा है ये तो आप उस प्रपोर्शन में नहीं मानना चाहिए, इसीलिए स्पेसिफाइड सम बताया गया है क्या होगा। तो जब भी यूनिट होल्डर के हाथ में इनकम आएगी other than the income which is covered in 1023 FC, that is interest dividend income, 1023 FCA, that is rental income, इनको छोड़ के जो बची हुई इनकम होगी ये कैसे टैक्स होगी, इनको छोड़ के जो बची हुई इनकम होगी ये कैसे टैक्स होगी। तो specified sum shall be calculated as A minus B minus C, where A is the aggregate sum distributed by business trust to unit holder, which is not in the nature of 1023 FC FCA and not has been charged earlier under 10 115 2A subsection 2। अब इस इनकम में से आपकी क्या माइनस होनी चाहिए, cost of acquisition of units minus होनी चाहिए, क्योंकि नेट इनकम टैक्सेबल होती थी। अब तक क्या होता था, जब तक ये अमेंडमेंट नहीं आया था, मान करके चलो बिजनेस ट्रस्ट ने चार इनकम डिस्ट्रीब्यूट करी। पहला हुआ डिविडेंड, ये तो सेम नेचर का माना जाना चाहिए। दूसरा हुआ इंटरेस्ट, ये भी सेम नेचर का माना जाना चाहिए। तीसरा हुआ रेंटल, ये भी सेम नेचर का माना जाना चाहिए। लेकिन जो अदर इनकम है टेक्निकली वो तो तुम्हारा गेन होना है ना जो तुमने यूनिट्स के ऊपर लिया है। अब ये अगर आप पूरा टैक्स कर देंगे तो कॉस्ट को तो माइनस करने की जगह ही नहीं बचेगी। नेट इनकम टैक्स होनी चाहिए ना excluding the cost, net income tax होनी चाहिए ना एक्सक्लूडिंग द कॉस्ट। अब होता क्या था, जितनी इनकम आती थी पूरी टैक्स हो जाती थी। अब यहाँ पे यूनिट होल्डर बोलता था कि भैया तुमने तो मेरा पूरा इनकम टैक्स कर दिया, रादर इसमें जो मेरी कॉस्ट लगी है ये भी तो माइनस होनी चाहिए। इस बात को समझते हुए उन्होंने क्या कहा, अदर देन 1023 FC FCA के अंदर में कवर होने वाली इनकम जो भी रहेगी, whatever is the aggregate sum received excluding you know 1023 FC FCA, इसमें से आप क्या माइनस करेंगे, कॉस्ट माइनस करेंगे और उतना अमाउंट माइनस कर देंगे जो इसके पहले प्रीवियस ईयर में आप क्या कर चुके हो, ऑलरेडी टैक्स कर चुके हैं। जो भी बैलेंस अमाउंट रहेगा ये 56 2 10 में, सॉरी 56 2 में टैक्स होना चाहिए in the hands of unit holder. ये 56 2 में टैक्स होना चाहिए in the hands of unit holder. तो कितना टैक्स होना चाहिए जल्दी से बताओ। टैक्स होना चाहिए whatever is the aggregate sum received by business trust not in the nature of 1023 FC और एफसीए, इसमें से कॉस्ट माइनस करेंगे और इसके पहले अगर कोई अमाउंट ऑलरेडी टैक्स हो चुका होगा तो वो भी माइनस कर देंगे। बैलेंस अमाउंट यूनिट होल्डर के हाथ में 56 2 के अंदर में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, दैट इज आईएफओएस में टैक्सेबल होगा। चेक कर लीजिए एक बार।
है ना मालिक? So that was the amendment related to business trust. चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। चलो अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट अमेंडमेंट की ओर। अगर हम ध्यान देंगे तो नेक्स्ट अमेंडमेंट है परक्विजिट्स जो है। अब इसके ऊपर कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स निकलेगा अगर ये एक से ज्यादा ईयर्स के लिए क्या किया है, प्रोवाइड किया गया है। तो जरा ध्यान से देखिएगा, where accommodation is owned or leased provided to employee for more than one year. So मान लो एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कोई अकोमोडेशन प्रोवाइड किया और ये अकोमोडेशन एक से ज्यादा ईयर के लिए है, तो जो भी वैल्यू ऑफ परक्विजिट है उसका क्या किया जाएगा, इंडेक्स किया जाएगा। The value of perk in case of non-government employee shall not exceed the amount of so calculated for the first year. तो जो आपने फर्स्ट ईयर के लिए कैलकुलेट किया है वो इससे ज्यादा का क्या हो सकता है, नहीं हो पाएगा। जो भी आपका वैल्यू ऑफ परक्विजिट निकला into CII for the year in which perquisite provided divided by CII for the first year in which accommodation is provided. तो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स के हिसाब से आपका जो परक्विजिट है उसे क्या किया जाएगा, एडजस्ट किया जाएगा। हालाँकि अभी तक इसके ऊपर कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं दिया है आपको कि किस तरीके से इस अमेंडमेंट को पूछा जाएगा, पर हाँ उन्होंने दिया इस टाइम पे है। First time first previous year जब से अप्लाई होगा वो है 23-24 और the previous year in which accommodation was provided to employee whichever is later. तो फर्स्ट ईयर जब ये अमेंडमेंट एप्लीकेबल होगा वो होगा प्रीवियस ईयर 23-24, राइट। अब आते हैं एक और अमेंडमेंट के ऊपर। Another amendment is, another amendment deal करता है डिडक्शन अंडर सेक्शन 16। अब देखिए यहाँ पे कोई बहुत बड़ा अमेंडमेंट नहीं हुआ है, अमेंडमेंट बड़ा सिंपल सा है। सिंपल सा अमेंडमेंट ये है, अब तक के ऐसा होता था लास्ट ईयर तक के, दैट इज नवंबर 23 तक के, कि स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको जो मिलता था ये ओल्ड स्कीम में मिलता था, न्यू स्कीम के अंदर में नहीं मिलता था। लेकिन अब फाइनेंस एक्ट 2023 से जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो आपको न्यू स्कीम में भी मिलेगा। So if assessee opt for 115 B, A, C and the other schemes तो भी आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगा, तो भी आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगा। So available in the old as well as new scheme, available in the old as well as new scheme. Deduction के अमाउंट में कहीं कोई चेंज नहीं किया है, वही अमाउंट ऑफ सैलरी और 50,000 विच एवर इज लोअर का ही आपको क्या रखा गया है, डिडक्शन रखा गया है। यस और नो? तो ये थे आपके सैलरी से रिलेटेड अमेंडमेंट। अब चलेंगे नेक्स्ट अमेंडमेंट की ओर जो डील करते हैं आपके आईएफओएस से, राइट। तो नेक्स्ट अमेंडमेंट आपके डील करते हैं आईएफओएस से। नेक्स्ट अमेंडमेंट आपके डील करते हैं बेटा किससे, आईएफओएस से। सबसे पहले यहाँ पे गिफ्ट रिसीव्ड के अंदर में एक अमेंडमेंट आया है, पहले समझते हैं ये क्या है। अब आप सभी को पता था एक लिस्ट दी हुई हमको पूरी की पूरी कि gift receive from following is exempt, जिसके अंदर में क्या आता था, gift receive from relative is exempt, gift receive from registered charitable trust is exempt. इस लिस्ट के अंदर में आपको एक आइटम हुआ करता था, कौन सा मैं आपको बताता हूँ, received by individual, yes received by individual from any person for the medical treatment और treatment of his family for any illness related to COVID-19 and subject to such condition as may be notified.
तो अकॉर्डिंगली सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया है जरा समझिएगा। अब कोई भी व्यक्ति जो अमाउंट रिसीव कर रहा था, दैट इज इंडिविजुअल या उसके परिवार के लिए, अगर कोविड नाइनटीन से ट्रीटमेंट के लिए अगर उसने कोई अमाउंट रिसीव किया है तो वो क्या मानी जाएगी, एग्जाम्प्ट। अब इसी से रिलेटेड एक एक्सटेंडेड अमेंडमेंट ये हुआ है कि अगर आपको ये अमाउंट एग्जाम्प्ट करवानी है तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। सर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स देने होंगे? सबसे पहली बात जो आपको डॉक्यूमेंट देना है वो है पॉजिटिव रिपोर्ट ऑफ कोविड नाइनटीन। तो पहले आपको कोविड नाइनटीन का एक पॉजिटिव रिपोर्ट सबमिट करना है। दूसरा, all necessary document of medical diagnosis और ट्रीटमेंट ऑफ द इंडिविजुअल और फैमिली मेंबर ड्यू टू कोविड नाइनटीन। तो भैया पहला कोविड नाइनटीन पॉजिटिव रिपोर्ट देनी है, साथ साथ में ऑल डॉक्यूमेंट जो उसके डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट के लिए यूज होंगे, मतलब उससे रिलेटेड बिल्स, उससे रिलेटेड रिपोर्ट्स अगर कुछ होगी तो वो आपको क्या करना है, सबमिट करना है एज अ डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे लिस्ट में अमेंडमेंट सिर्फ इतना आया है कि आपको क्या करना है, अगर कोविड नाइनटीन से रिलेटेड पेमेंट का एग्जाम्पशन लेना है तो आपको क्या देना होगा, डॉक्यूमेंट्स देना होगा। बस इतना सा अमेंडमेंट है, इससे ऊपर का अमेंडमेंट नहीं है। यस सर, यहाँ आया है बहुत बड़ा amendment, taxability of LIP. Taxability of LIP के अंदर में साहब आया है बहुत बड़ा अमेंडमेंट। इस अमेंडमेंट के ऊपर थोड़ा सा फोकस करते हैं, ठीक है। जरा इंटरलिंकिंग करा के पढ़ाऊंगा, मजा आएगा। लेट्स से विजय अगर एलआईपी का पेमेंट करता है to the company let's say LIC, तो विजय को क्या मिल जाता है सर? विजय को मिल जाता है deduction under section 80C if not opted for 115 BAC। तो अगर विजय 115 बीएसी ऑप्ट नहीं करता तो विजय को डिडक्शन मिल जाता है 80C के अंदर में, क्या तुम्हें याद है, right? So any person who paid life insurance premium, इसको डिडक्शन मिल जाता है अंडर सेक्शन 80C, और ये डिडक्शन तभी मिलता है when he do not opt for 115 BAC, बराबर है। अब आते हैं एलआईसी के अंदर में, राइट। एलआईसी जब भी फाइनल अमाउंट देता है, एलआईसी क्या करेगा, जब भी फाइनल अमाउंट देगा इंक्लूडिंग बोनस, एलआईसी जब भी फाइनल अमाउंट देगा इंक्लूडिंग बोनस, ये पूरा का पूरा क्या होता था मालिक, एग्जाम्प्ट होता था अंडर सेक्शन 10(10D। ये पूरा का पूरा अमाउंट क्या होता है मालिक, एग्जाम्प्ट होता है अंडर सेक्शन 10(10D, बराबर है। अब ये कब एग्जाम्प्ट होता है, if premium does not exceed a limit, if premium does not exceed a limit. अगर प्रीमियम किसी भी साल में एक लिमिट के ऊपर नहीं जा रहा तो जो भी फाइनल अमाउंट है including the sum by way of bonus, ये क्या होता है, पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट होता है। So including the sum by way of bonus भी क्या होता है, पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट होता है अगर प्रीमियम एक लिमिट के ऊपर नहीं जा रहा। अब अब तक का प्रीमियम क्या था मैं आपको याद दिला देता हूं, मैं आपको याद दिला देता हूं। प्रीमियम कितना देना है इसकी monetary limit policy issue date पे डिपेंड करती थी। प्रीमियम कितना लेना है इसकी जो मॉनेटरी लिमिट थी वो पॉलिसी इशू डेट के ऊपर डिपेंड करती थी। याद आ रहा है आपको? चलिए आपको याद दिलाता हूं। If the policy is taken before 2003, if the policy is taken before 2003, तब कोई ऐसी लिमिट ही नहीं थी, तो आपने कितना भी प्रीमियम पे किया, जो भी फाइनल अमाउंट रहता था including the sum by way of bonus, वो टोटली क्या होता था, एग्जाम्प्ट, राइट। तो पॉलिसी अगर 2003 के पहले की है, any sum received under the LIP including sum allocated by way of bonus is exempt, including sum allocated by way of bonus is exempt. पक्की बात। चलिए फिर 2003 से 2000 की 2012 की पॉलिसीज, अगर पॉलिसीज 2003 से 2012 की थी, राइट, इस पीरियड में इशू की गई थी, the premium should not exceed 20% of sum assured. अगर प्रीमियम इस सालों में you know 20% of sum assured के ऊपर नहीं जाता तो जो भी फाइनल अमाउंट है होती थी LIC including the sum by way of bonus, वो क्या होती थी, exempt. So if the policy is issued between 2003 to 2012, sum received under the LIP including sum allocated by way of bonus exempt. However, exemption would not be available if the premium payable exceed 20% of capital sum assured. Exceed the 20% of sum assured. Yes or no? Next point आता है, next point आता है, what about the policies issued between 2012 to 13? ये जो 20% ऑफ सम अश्योर्ड था, अगर पॉलिसी 2012 से 2013 के बीच में इशू की गई थी तो इस 20% को क्या कर दिया गया था, 10% ऑफ सम अश्योर्ड कर दिया गया था। तो the policy is issued between 2012 to 2013, sum received under the LIP including bonus will be exempt if the premium payable, right, does not exceed 10% of sum assured. So any sum received under LIP including sum allocated by bonus is exempt if premium payable, यहाँ पे वर्ड होना चाहिए, does not exceed 10% of sum assured. If the premium payable does not exceed 10% of sum assured, right? 2013 के बाद जो भी LIC की पॉलिसी इशू की गई है, इस पे नॉर्मल एसएससी के लिए लिमिट थी 10% ऑफ सम अश्योर्ड और हैंडीकैप एसएससी के लिए थी एनीबडी, ये सेम लिमिट आपको 80C में भी है 15% ऑफ सम अश्योर्ड, याद आ रहा है? तो if policy is issued after 2013 then person with disability 15% of sum assured, other person 10% of sum assured, right? तो आपको जो फाइनल अमाउंट है वो एग्जाम्प्ट होगा, प्रोवाइडेड प्रीमियम क्या नहीं होना चाहिए 10% of sum assured, handicap assessee के केस में 15% ऑफ सम अश्योर्ड के ऊपर नहीं जाना चाहिए, तो ही आपको क्या मिलेगा, जो एलआईसी का फाइनल अमाउंट है including the sum by way of bonus 10 10 D के अंदर में क्या बेटा होगा, एग्जाम्प्ट होगा। यस और नो? अब अगर आप देखेंगे जो आपको इंस्टीट्यूट ने स्टैट्यूटरी अपडेट्स दिया है वो यही है, जो आपको इंस्टीट्यूट ने अभी स्टैट्यूटरी अपडेट दिया है आईएफओएस के अंदर में वो यही है, और इसी के साथ साथ अलग अलग क्या दिए है, क्वेश्चन दिए है, राइट, अलग अलग क्या दिए, क्वेश्चन दिए है। बस इस बार इसको समझ लो और वहां के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, आपको आराम से समझ में आ जाएगा, राइट। अब आते हैं 1/4/2023 से नया अमेंडमेंट आया है। 10% और 15% ऑफ सम अश्योर्ड जैसा था वैसा ही रखा गया है, एक मॉनेटरी अपर लिमिट लगा दी गई है। कहा है कि आपका जो प्रीमियम है, पॉलिसी अगर 2023 के बाद हुई है, आपका प्रीमियम कितने से ऊपर नहीं होना चाहिए sir, 10% of sum assured. Handicap assessee के केस में 15% of sum assured should not exceed 5 lakh also. मतलब पहले तो परसेंटेज वाइज बताया था, इस बार मॉनेटरी लिमिट भी वाइज भी बता दिया गया है कि मॉनेटरी लिमिट वाइज भी वो कितने से ऊपर नहीं होना चाहिए, 5 लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो policy issued after 2023, any sum received including bonus is exempt. If a person with disability, exemption would not be available if premium exceed 15% of sum assured. Other person, exemption would not be available if premium exceed 10% of sum assured. Further exemption would not be available if premium payable exceeds rupees 5 lakh. तो किसी भी साल में एक पॉलिसी या एक से ज्यादा पॉलिसी के लिए प्रीमियम वन पॉलिसी और एग्रीगेट नंबर ऑफ पॉलिसी कितने से ऊपर नहीं होना चाहिए बेटा, 5 लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो पहले कोई मॉनेटरी लिमिट नहीं थी, इस साल परसेंटेज के अलावा एक मॉनेटरी लिमिट भी ला दी गई है। कितने की बेटा, 5 लाख रुपीस की। कितने की ला दी गई है बोलो बेटा, 5 लाख रुपीस की। तो any sum received on the death of person is exempt irrespective of annual premium payable on the policy. The condition for the premium of 10%, 15%, 20% would not be applicable. Yes, understand कीजिएगा इस पर्टिकुलर लाइन को। जीते जी अगर कोई अमाउंट मिल रहा है तब तो वो क्या है, एग्जाम्प्ट, और आपको ये लिमिट्स एप्लीकेबल है। मान लीजिए ये अमाउंट आपको मिल रहा है डेथ पे, अगर किसी की डेथ पे ये अमाउंट मिल रहा है तो भले ही ये जो प्रीमियम है ये कोई भी लिमिट्स क्रॉस कर दे, ये अमाउंट टोटली क्या होगा, एग्जाम्प्ट होगा। तो जीते जी मिले तो ही ये लिमिट्स का कोई मतलब है एग्जाम्पशन के रिस्ट्रिक्शन के लिए, राइट। अदरवाइज ये क्या है बेटा, totally exempt. Aggregate premium payable on policy issued after 1/4/2023 would be exclusive of amount of GST. अब आपको तो पता है हमें 5 लाख की इस साल से क्या लगा दी गई है, लिमिट लगा दी गई है। अब ये 5 लाख का जो अमाउंट है ये इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट है या एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट है? सर ये जो अमाउंट आपको लेना है 5 लाख का, ये एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी अमाउंट होना चाहिए। मतलब विथ जीएसटी ये 5 लाख के ऊपर हो सकता है, विदाउट जीएसटी ये 5 लाख के नीचे ही होना चाहिए। तो जो फाइनल अमाउंट मिल रहा है आपको LIC including sum by way of bonus, ये क्या होगा बेटा, एग्जाम्प्ट होगा। इस बात को हमने बहुत अच्छे से डिस्कस भी किया हुआ है। कहाँ बेटा, मैंने पूरा फास्ट ट्रैक आपके फाइनल और इंटर के लिए कहाँ डाला हुआ है, यूट्यूब के ऊपर डाला हुआ है, CA Vijay Sarda channel playlist पे जाइए, आप डिटेल्ड में आईएफओएस चैप्टर के अंदर में ये देख पाएंगे और डिस्कस भी कर पाएंगे। यस और नो? एक बार अमेंडमेंट देख लीजिए, हमारा आईएफओएस का अमेंडमेंट यहाँ पे क्या होता है बेटा, ओवर। नेक्स्ट अमेंडमेंट आता है सर आपका डिडक्शन से रिलेटेड। अब अगर पूरे डिडक्शन में देखा जाए तो एक ही सेक्शन है जो अमेंड होकर के आया है, दैट इज सेक्शन 80CH। ये बात करता है contribution in Agniveer Agnipath scheme. Check कीजिएगा, where an individual is enrolled in the scheme Agnipath scheme और Agniveer corpus fund on or after 1 November 2022 has paid or deposited any amount, it shall be allowed deduction 100% of the amount so paid or deposited. Where central government make any contribution to Agniveer Corpus Fund, the assessee shall be allowed deduction equal to 100%. अब ये जैसा दिख रहा है ना, सिर्फ वैसा नहीं है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। यहाँ पे दो पार्ट बनते हैं, 80CCH1 और 80CCH2। 80CCH1 own contribution to Agniveer Agni corpus corpus fund, इसका डिडक्शन जो आपको मिलता है ये 100% मिलता है, बराबर है। If you opt out of 115 BAC, 80CCH2 central government का जो कंट्रीब्यूशन है इसकी बात करता है, इसका डिडक्शन भी आपको 100% मिलता है whether you opt और do not opt 115 BAC। बना लीजिए इसको। तो 80CCH2 का बेनिफिट आपको मिल जाएगा whether you opt और do not opt for 115 BAC। तो मुझे लगता है आपको ये जो है ना पूछा जा सकता है, own contribution to Agnipath Agniveer scheme, right, allowed as deduction to the extent of 100%। Done है सर। अब आते हैं नेक्स्ट एग्जम्पशन से रिलेटेड अमेंडमेंट। एग्जम्पशन की सीरीज में भी एक ही अमेंडमेंट है, वो है टेन डबल ए से रिलेटेड। टेन डबल ए का डिडक्शन आपको तभी मिलेगा when the return is furnished on the due date. Yes, अगर आप रिटर्न ड्यू डेट पे फर्निश करते हैं तो टेन डबल ए एस का एग्जम्पशन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। याद दिला दूं, एस का एग्जम्पशन क्या था, पहले पांच साल hundred percent of the computed profit का डिडक्शन, नेक्स्ट पांच साल fifty percent of the computed profit का डिडक्शन, उसके बाद नेक्स्ट पांच साल अगर आप री इन्वेस्टमेंट रिजर्व बनाते हैं तो 50% प्रॉफिट का डिडक्शन। लेकिन ये डिडक्शन आपको तभी, सॉरी, ये एग्जम्पशन आपको तभी मिलेंगे जब आप रिटर्न क्या भर दे, टाइम पे भर दे। यस, तो no deduction shall be allowed to an assessee who does not furnish the return under section 139(1). तो अगर आप 139(1 में रिटर्न नहीं भर पाते तो आपको ये एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। बस इतना सा अमेंडमेंट है, बाकी अमेंडमेंट में कोई, बाकी एग्जम्पशन में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ ये बोला है कि रिटर्न टाइम पे भरा तो ही टेन डबल ए का अमेंडमेंट मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो ये थे आपके डिडक्शन एंड एग्जम्पशन से रिलेटेड अमेंडमेंट।
चलिए मालिक, नेक्स्ट अमेंडमेंट डिस्कस करते हैं ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स से। अभी ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स हम सब जानते हैं, अगर आपका 18.5% ऑफ एडजस्टेड टोटल इनकम एक्सीड करता है इनकम टैक्स पेबल से, तो आपके एडजस्टेड टोटल इनकम को ही टोटल इनकम मान लिया जाएगा। 18.5% उसका आपका एएमटी होगा plus applicable surcharge and cess आपको क्या करना होगा, पे करना होगा। You ultimately pay higher of income tax and adjusted total income का 18.5% विच एवर इज हायर, बराबर है। अब general rate of AMT is 18.5%। हालांकि if the unit is situated in IFSC the rate of AMT would be 9%। If the assessee is a cooperative society, the rate of AMT is 15% as per the Finance Act 2023. तो क्या किया गया है, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं है। अगर असेसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो एएमटी का रेट 15% कर दिया गया है। अगर असेसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो एएमटी का जो रेट है ये कितना कर दिया गया है, 15% कर दिया गया है। So now there are three rates of AMT. Normal assessee 18.5, normal assessee situated in IFSC आपका 9% और अगर असेसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो एएमटी का रेट 15% हो गया है। दूसरा हम सभी जानते हैं, if the assessee opt for the alternative tax scheme which is now a default tax scheme 115 BAC BAD BAE, तो आपको क्या है, एएमटी एप्लीकेबल नहीं है, तो आपको एएमटी एप्लीकेबल नहीं है। यस और नो। साथ ही साथ में, साथ ही साथ में आपको टैक्स क्रेडिट भी नहीं मिलेगा, दैट इज एएमटी क्रेडिट भी नहीं मिलेगा if the assessee has opted for 115 BAC, BAD and BAE। तो आपको एएमटी क्रेडिट भी नहीं मिलेगा अगर आप क्या कर लेते हैं, इन सेक्शंस को ऑप्ट कर लेते हैं। भैया सीधे शब्दों में, if 115 BAC, BAD and BAE is opted, the chapter itself is not applicable. Yes और no? So that was little amendments with respect to alternative alternate minimum tax. चलिए अब बात करते हैं मिसलेनियस प्रोविजंस जो है इसके अंदर की। सबसे पहला सेक्शन आता है 269 SS, right, the mode of taking और एक्सेप्टिंग लोन्स और डिपॉजिट, बराबर है। अगर any person is accepting any loan, is accepting any deposit exceeding rupees 20,000, it must be by way of account pay check, draft, ECS or other electronic mode only. And if any contravention is done, the penalty is equal to the loan of the loan amount, deposit amount, etc. तो कोई भी व्यक्ति अगर कोई लोन ले रहा है, कोई भी व्यक्ति अगर कोई डिपॉजिट ले रहा है बीस हजार रुपए के ऊपर, तो इन्हें ये अकाउंट पे चेक, ड्राफ्ट, ईसीएस या अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से ही लेना होगा। याद आ रहा है आपको? पर अगर ये कंप्लायंस नहीं होता तो पेनल्टी कितनी है, 100% की पेनल्टी है। अब ये जो 20,000 की लिमिट है इसको 2 लाख तक इंक्रीज कर दिया गया है for, for primary agriculture credit society and primary cooperative society for agriculture and rural development.
bank. तो भैया ध्यान से समझिए, जनरल असेसी आज भी लिमिट 20,000 ही है, लेकिन assessee primary agriculture credit society PACS है या primary cooperative agriculture and rural development bank है, दैट इज PCARD है, तो 20,000 की जगह उनके लिए लिमिट है 2 लाख रुपीस। तो 2 लाख से ऊपर का कोई भी अमाउंट अगर वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये अकाउंट पे चेक ड्राफ्ट ECS से ही होना चाहिए, अदरवाइज आपको पेनल्टी लगेगी 100% of the sum exceeding 2 lakh in other mode. Clear है? So the provision of 269 SS has been amended to raise the limit of 20,000 to 2 lakh for primary agriculture credit society and primary cooperative agriculture and rural development. Consequently, if deposit is accepted from its member, right, the penalty under section 271D would be leviable only if the amount is 2 lakh or more in cash or by bearer check. तो इन दो असेसी के लिए, that is PCAS के PACS and PCARD के लिए 20,000 के लिमिट कितना है बेटा? 2 lakh. Yes, similar amendment mode of repayment पे भी हुआ है, 269T के लिए भी हुआ है, बराबर है। अब रीपेमेंट जो होता था 20,000 से ऊपर का जो रीपेमेंट होना था वो अकाउंट पे चेक ड्राफ्ट टीसीएस से होना था। इन दो असेसी के लिए रीपेमेंट की लिमिट भी कितनी रखी गई है? 2 लाख रखी गई है। यही अमेंडमेंट 269T में भी हुआ है। The above section has also been amended to increase the limit of 20,000 to 2 lakh in case of PACS oblique PCARD. As a result, where deposit is paid to its member, right, penalty under section 271E would be leviable only if the amount of loan or deposit repaid is 2 lakh or more. तो सिमिलर अमेंडमेंट हुआ है इन दो असेसी के लिए रिसीट और पेमेंट 20,000 के लिमिट के जगह 2 लाख तक की लिमिट है। बहुत छोटा सा अमेंडमेंट है, मुझे लगता है आएगा तो भी एमसीक्यू के अंदर में आ सकता है, तो एमसीक्यू के लिए इसको प्रिपेयर करके रखिएगा। एमसीक्यू में इसको क्या करके रखिएगा, प्रिपेयर करके रखिएगा। चेक कर लो मालिक। चलिए नेक्स्ट अमेंडमेंट पे बात करते हैं और ये बात है PCRT, that is public charitable and religious trust. तो आपका चैरिटेबल ट्रस्ट के अंदर में तीन से चार अमेंडमेंट हुए हैं और ये तीनों चारों अमेंडमेंट काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि चैरिटेबल ट्रस्ट एक ऐसा टॉपिक है जो आपको एग्जाम में आता ही है। यस और नो? तो सबसे पहले आ जाते हैं कहाँ पे बेटा, चैरिटेबल ट्रस्ट के अमेंडमेंट्स के ऊपर, राइट। पहला, एग्जिस्टिंग ट्रस्ट रजिस्टर्ड। यस, अभी ध्यान से समझिएगा, जब ये लॉ आया था 2021 में, सभी जो एग्जिस्टिंग ट्रस्ट थे इनको जो रजिस्ट्रेशन करना था वो रजिस्ट्रेशन करना था विद इन 3 मंथ्स। वो जो रजिस्ट्रेशन करना था ये रजिस्ट्रेशन करना था विद इन 3 मंथ्स। ये जो टाइम लिमिट है इसको सर्कुलर के थ्रू एक्सटेंड कर दिया गया है। अब एग्जिस्टिंग ट्रस्ट 30/9/2023 तक के क्या कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। So all those trust which were registered prior to 1/4/2021 can still be registered till 30/9/2023। Yes और नो? तो पहला अमेंडमेंट ये आया है, मुझे लगता है एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, बट हाँ फिर भी आप ये याद रखिएगा कि भैया एग्जिस्टिंग ट्रस्ट जो थे इनको बोला गया था तीन महीने के अंदर में रजिस्टर करना है, नया लॉ जैसे ही आएगा। तो अप्रैल 2021 से तीन मंथ जो होता था वो होता था मई एंड जून। सो मतलब you know April May and June, ऐसा थ्री मंथ्स के अंदर में उनको रजिस्टर करना था 2021 में ही। पर ये टाइम लिमिट सर्कुलर के थ्रू एक्सटेंड करके 39 2023 तक ला गया है, बराबर है। अच्छा जी, अब आते हैं नेक्स्ट अमेंडमेंट के ऊपर। यहाँ पे दो अमेंडमेंट है, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे दो अमेंडमेंट है। पहला अमेंडमेंट है पहला कि अगर कोई सम आप एक्चुअली पे करते हैं तो ही डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। पहले ऐसा होता था कि आपको एक्चुअली पे करने की जरूरत नहीं होती थी, आप प्रोविजन भी बना देते हैं तो क्या होता था, यू नो आपको डिडक्शन मिल जाता था। लेकिन अब बोला गया है कि अमाउंट जो होगी अगर ये एक्चुअली पेड होगी तो ही डिडक्शन मिलेगा, प्रोविजनल बेसिस पे डिडक्शन नहीं मिलेगा, इसे एप्लीकेशन नहीं माना जाएगा। दूसरा, अब क्या होता था, donation to other trust is also treated as application of income, but ये कॉर्पस डोनेशन नहीं होना चाहिए था, याद आ रहा है आपको। So donation to other trust is also treated as application, पर ये कॉर्पस डोनेशन नहीं होना चाहिए था। अब होता क्या था, मान लीजिए आपको जो डोनेशन रिसीव हुआ इसको टैक्सेबल तो आप 85% ही करते थे, क्योंकि जो 100 रिसीव होता था इसमें से 15 स्टैंडर्ड डिडक्शन चले जाता था, 15 स्टैंडर्ड डिडक्शन हो जाता था, और बैलेंस 85 ही क्या होता था, अप्लाई करना पड़ता था। अब होता क्या था, आपने इनकम तो 85 ही बुक करी, लेकिन आप जब दूसरे को डोनेट करते थे आप एप्लीकेशन पूरा 100 बुक कर डालते थे। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ये चोरी समझ में आ गई और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बोला अगर आप किसी को डोनेट करते हैं, अगर आप क्या करते हैं, किसी को डोनेट करते हैं अदर ट्रस्ट को, तो ये एप्लीकेशन माना जाएगा only to the extent of 85% ही। मतलब आप अगर किसी को 100 डोनेट करते हैं तो इसका एप्लीकेशन 85 ही माना जाएगा। तो donation to any other trust institution shall be treated as application for charitable religious purpose only to the extent of 85% of amount donated. I think ये बहुत सेंसिबल अमेंडमेंट किया है, क्योंकि जो आप इनकम कवर करते थे वो 85 ही होता था, स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाता था। तो डोनेट करने पे आपको 100% एप्लीकेशन कैसे मानना चाहिए, ये भी 84% ही मानना चाहिए। तो एप्लीकेशन में दो चीजें हमारे पास ऐड हुई है। पॉइंट नंबर पहला, अब सम को आपको एक्चुअली पे करना होगा तो ही डिडक्शन मिलेगा, प्रोविजनल बेसिस पे नहीं मिलेगा। दूसरा, अगर आप किसी दूसरे ट्रस्ट को डोनेट करते हैं तो उसका सिर्फ 85% ही अप्लाइड माना जाएगा, ना कि all the amount which has been donated. Clear है मालिक? आते हैं थर्ड अमेंडमेंट के ऊपर। मुझे लगता है ये आपको जरूर पूछा जाएगा। ये अमेंडमेंट जो है ये आया है विद इफेक्ट फ्रॉम 1/10/2023। तो ये जो अमेंडमेंट आया है ये आया है विद इफेक्ट फ्रॉम 1/10/2023। ये अमेंडमेंट क्या बोलता है मैं आपको बताता हूं। देखिए, होता क्या था सर, होता क्या था कि जितने भी ट्रस्ट थे, राइट, जो, अ, यू नो जिनने अपनी एक्टिविटी अब तक के स्टार्ट नहीं की थी, इन्हें पहले प्रोविजनल, अ, रजिस्ट्रेशन लेना होता था। मतलब जो ट्रस्ट ऑलरेडी फॉर्म थे, राइट, ये आते थे पहले प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन लेते थे और फिर ही इनको फाइनल रजिस्ट्रेशन लेना होता था। एक बिग अपडेट यहाँ पे ये आया है कि a trust which has already formed and commence in activity, उनने अपनी एक्टिविटी भी क्या कर चुकी है, कमेंस कर चुकी है, लेकिन आज तक के क्या नहीं किया, कोई एग्जम्पशन क्लेम नहीं किया। अब इन्हें प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्ट फाइनल रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। मतलब एक्सेप्ट जो फ्रेश ट्रस्ट है, जो यू नो स्टार्ट ही, अ, किसके बाद हुए हैं, एक चार तेईस के बाद हुए हैं, उनको ही सिर्फ प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत है। अगर मान लीजिए आपका ट्रस्ट ऑलरेडी फॉर्म्ड हो चुका था लेकिन इन्होंने अब तक कोई एग्जम्पशन क्लेम नहीं किया है, ये डायरेक्टली आके फाइनल रजिस्ट्रेशन लेंगे। पहले इनको फॉर्म टेन ए भरना पड़ता था, अब ये डायरेक्टली टेन ए भी भर के भी क्या कर सकते हैं, प्रोविजनल के जगह फाइनल रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। जैसे ही ये रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेंगे, सीआईटी अपना पूरा एग्जामिनेशन करेगा और विद इन सिक्स मंथ्स इन्हें क्या कर देगा, सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देगा। ये certificate of registration as usual पांच साल के लिए वैलिड रहेगा। ये certificate of registration as usual पांच साल के लिए क्या रहेगा बेटा, वैलिड। तो a trust which has already commenced the activity and has not availed any exemption so far, right, need not to apply for provisional registration. Instead, it can directly apply for final registration. Upon application, PC or C shall grant approval or rejection after being OOBH within 6 months from the end of the month in which application is made. तो CIT क्या कर सकता है, इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट भी कर सकता है, रिजेक्ट भी कर सकता है within 6 month. Such registration must be valid for 5 years. तो एक ट्रस्ट जो ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका है अपनी एक्टिविटी लेकिन आज तक कोई एग्जम्पशन क्लेम नहीं किया है, वो स्ट्रेट अवे क्या कर सकता है, फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए ऑप्ट कर सकता है। Hence with effect from 1/10/2023, only trust which has not started the activity shall get provisional registration. अगर आप एक्टिविटी पहले भी स्टार्ट कर चुके हैं तो आप डायरेक्टली क्या लेंगे, फाइनल रजिस्ट्रेशन। तो 1/10/2023 के बाद सिर्फ ऐसे ही ट्रस्ट को प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन लेना है जिनने अब तक अपनी एक्टिविटी स्टार्ट नहीं करी। Next big update, cancellation of registration of trust. बराबर है। अगर कोई असेसी स्पेसिफाइड वायलेशंस करता है तो ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन जो है ये सीआईटी पीसीआईटी कैंसिल कर सकता है। नाउ स्पेसिफाइड वायलेशंस में आपके बहुत सारे आइटम हैं, इस आइटम में एक आइटम और ऐड हो चुका है, इस आइटम्स में एक आइटम और ऐड हो चुका है। The registration of trust shall be cancelled upon special, uh, specified violation. Now amendment is made in the definition of specified violation. तो specified violation की definition में क्या किया गया है सर? Amendment किया गया है। If application for registration of trust is not complete और it can contain incorrect information, तो ये भी एक specified violation माना जाएगा और इस केस में CIT आपका कैंसिल कर सकता है रजिस्ट्रेशन। तो अब स्पेसिफाइड वायलेशन की जो डेफिनेशन है इसमें अमेंडमेंट हुआ है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन का एप्लीकेशन कंप्लीट नहीं है या इसमें इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन है तो भी सीआईटी आपका रजिस्ट्रेशन क्या कर सकता है, कैंसिल कर सकता है। तो मुझे ये लगता है इसके ऊपर एक 4 मार्क का क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है कि भैया एक जो एप्लीकेशन किया गया था, ये एप्लीकेशन इस डेट पे किया गया था, पहले आपको पूरा घुमाया जाएगा कि एप्लीकेशन था, एप्लीकेशन इस डेट पे किया जाएगा, एप्लीकेशन इस डेट पे हुआ था और बाद में इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन सीआईटी को पता चला, now CIT want to cancel the registration, is CIT correct in cancelling the registration. दूसरा सवाल पूछ लेंगे whether assessee has any option upon cancellation of registration, तो आप अपील में जा सकते हो, वो वाला पॉइंट यहाँ पे आप लिखना पड़ेगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट, uh, you know amendment था, बराबर है। फिफ्थ अमेंडमेंट भी बड़ा अमेंडमेंट है चैरिटेबल ट्रस्ट के अंदर में। तो फिफ्थ अमेंडमेंट भी बड़ा अमेंडमेंट है चैरिटेबल ट्रस्ट के अंदर में। अंडरस्टैंड कीजिए क्या होता है। याद करिए आपको जितना भी अमाउंट मिलता है इसमें से 15% स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस करके आपको 85% चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस के लिए अप्लाई करना पड़ता है। मान लीजिए अगर आप इस साल अमाउंट अप्लाई नहीं कर पाए या आप अमाउंट सेट असाइड करना है स्पेसिफाइड पर्पस के लिए, तो आपको एओ को एक एप्लीकेशन करना पड़ता है। याद आ रहा है, आपको एओ को एक एप्लीकेशन करना पड़ता है अगर आप सब्सिक्वेंट ईयर में पैसा खर्चा करना चाहते हैं या आप स्पेसिफाइड पर्पस के लिए पैसा खर्चा करना चाहते हैं और सेट असाइड कर रहे हैं 5 साल के लिए, तो आपको एओ को एप्लीकेशन करना है। अब होता क्या था, एओ को ये एप्लीकेशन जो हमें करना होता था ये रिटर्न फाइलिंग के साथ साथ करना होता था। मतलब रिटर्न फाइलिंग के साथ साथ ही एओ को ये एप्लीकेशन किया जाता था कि हम जो पैसा यूज करेंगे वो सब्सिक्वेंट ईयर में यूज करेंगे या फिर हम स्पेसिफाई कर रहे हैं कि हम 5 साल के अंदर में स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करेंगे। अब यहाँ पे बहुत बड़ा चेंज आया है। ये जो एप्लीकेशन आप एओ को कर रहे हैं कि मैं सब्सिक्वेंट ईयर में यूज करूंगा या मैं स्पेसिफाइड पर्पस के लिए बाजू रख रहा हूं, ये एप्लीकेशन अब आपको रिटर्न भरने के साथ नहीं, आपको रिटर्न भरने के ड्यू डेट से 2 महीने पहले करना है। तो रिटर्न भरने के ड्यू डेट से आप 2 महीने पहले क्या करेंगे, ये एप्लीकेशन करेंगे। तो एओ को जो आप अप्लाई कर रहे हैं डीम्ड एप्लीकेशन के लिए, ये 2 महीने पहले करना है, ये बिग अपडेट है। तो if you know charitable trust, CT मतलब charitable trust, if charitable trust wish to apply the amount in subsequent year और for specific purpose, then charitable trust must apply to AO in writing within 2 months prior to the date of filing ITR. तो अब ITR file करने से 2 महीने पहले आपको ये एप्लीकेशन करना है कि हम सब्सिक्वेंट ईयर में इसका खर्चा करेंगे या हम स्पेसिफाइड पर्पस के लिए इसे रख रहे हैं।
तो this was the amendment with respect to charitable trust. सारे ही अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है, पहला वाला छोड़ दें तो सारे ही अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है। पीजीबीपी में जैसे बड़े अमेंडमेंट आए हैं, कैपिटल गेन में जैसे बड़े अमेंडमेंट आए हैं, वैसे चैरिटेबल ट्रस्ट में भी क्या आया है, बड़े अमेंडमेंट आए हैं। तो अमेंडमेंट लेक्चर हम बहुत जल्दी खत्म करने वाले हैं। एक लास्ट टॉपिक बचा है, एनआर से रिलेटेड अमेंडमेंट आए हैं, वो खत्म कर देंगे और आपका अमेंडमेंट लेक्चर भी क्या हो जाएगा सर, ओवर हो जाएगा। तो हमने रेगुलर लेक्चर कंप्लीट कर लिया, हमने फास्ट ट्रैक कंप्लीट कर लिया, हमने अमेंडमेंट लेक्चर जैसा कि हमने कहा था। इस बार मैं जनरली अमेंडमेंट लेक्चर मार्च या सितंबर में डालता हूँ, मार्च के लास्ट वीक तक आ जाता है। इस बार ये एक हफ्ते से डिले हो गया है, I am so sorry, but आप में से बहुत लोगों को पता होगा कि मेरे घर में मेडिकल सिचुएशन एंड डेथ वाला सिचुएशन हो गया था, अदरवाइज ये डिले नहीं होता। पर परहैप्स हमने जितने वादे किए हम जरूर पूरे करेंगे, don't worry about that. Yes, चलिए चलते हैं नेक्स्ट अमेंडमेंट पे। चलिए तो चलते हैं अब लास्ट चैप्टर के अमेंडमेंट्स पे, दैट इज एनआर से रिलेटेड अमेंडमेंट के ऊपर। एनआर से रिलेटेड अमेंडमेंट में सबसे पहले जो दो कॉमन अमेंडमेंट आए हैं वो आए हैं presumptive income of non resident पे। नॉन रेसिडेंट की इनकम प्रिजम्पटिव बेसिस पे कैलकुलेट की जा सकती है in section 44B and triple B, yes और नो। अब इन दोनों सेक्शन में एक कॉमन अमेंडमेंट आया है। जब पीजीबीपी कंप्यूट किया जाएगा एनआर का अंडर सेक्शन 44B या 44 ट्रिपल बी के अंदर में, तो set off of losses and unabsorbed depreciation का डिडक्शन नहीं देंगे। तो जब इनकम कंप्यूट की जाएगी 44 डबल बी के अंदर में एंड 44 ट्रिपल बी के अंदर में, no set off of loss shall be allowed, no unabsorbed depreciation shall be allowed. दोनों के अंदर में कॉमन अमेंडमेंट है। तो where the assessee declare under 44 BB और 44 triple B, no set off of unabsorbed depreciation and brought forward losses shall be allowed to assessee for such previous year as per the Finance Act 2023। ये डन है मालिक। आते हैं नेक्स्ट इनकम, नेक्स्ट कंटेंट के ऊपर, एग्जाम्प्ट। तो भैया नॉन रेसिडेंट की सर्टन इनकम क्या है मालिक, एग्जाम्प्ट है, और इसका लिस्ट आपको सेक्शन 10(4 के अंदर में दिया हुआ है। आइए यहाँ पे क्या क्या ऐड हुआ है जरा देखते हैं। सबसे पहले एडिशन हुआ है 10(4)(e के अंदर में, any income as a result of transfer of non-deliverable forward contract or offshore derivative instrument or other counter derivatives or distribution of income of an offshore derivative instrument entered into with OBU of IFSC. What is OBU? Overseas Business Unit of IFSC. तो मान लीजिए अगर क्या करते हैं आप IFSC के अंदर में ट्रांसफर करते हैं नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स या offshore derivative instrument, the income is purely exempt. Next 10(4)(g), income received from portfolio of security और फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स और फंड और administered by any portfolio manager on behalf of such non resident. मान लीजिए अगर आपको कोई इनकम रिसीव्ड होती है पोर्टफोलियो ऑफ सिक्योरिटीज से which is administered by portfolio manager on behalf of non-resident, तो ये exempt रहेगा। Such activity carried out by such person as may be notified by government in an account maintained with overseas business unit in IFSC to the extent such income accrue or arise outside India. तो अगर मान लीजिए कोई ओवरसीज बिजनेस यूनिट है जो आईएफएससी के अंदर में सिचुएटेड है, इनको कोई एक्टिविटी नोटिफाइड इनकम अराइज होती है तो ये भी इनकम क्या रहेगी, एग्जाम्प्ट। नाउ अगर हम नेक्स्ट अमेंडमेंट की बात करें तो मुझे लगता है ये एग्जम्पशंस में आपको पूछा जा सकता है। पहले दो तो खैर आपको पूछेंगे नहीं, मुझे नहीं लगता आपको पूछेंगे भी। तीसरा पूछा जा सकता है, मान लीजिए कोई यूनिट है आईएफएससी में, बराबर है, इसके इक्विटी शेयर्स होल्ड करे हैं किसी नॉन रेसिडेंट ने, और ये कंपनी क्या करती है, लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट में एंगेज्ड है। तो अगर कोई कंपनी है लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट में है, इसका यूनिट आईएफएससी में है, इस कंपनी के शेयर्स ट्रांसफर होती हैं तो capital gain is not liable to tax. तो capital gain arising from transfer of equity share of a domestic company engaged primarily in the business of aircraft which has commenced its operation up to 31st March 2026 and it is a unit situated in IFSC. तो मान लीजिए मान लीजिए कोई नॉन रेसिडेंट है, राइट, इसके पास इक्विटी शेयर है डोमेस्टिक कंपनी के, ऐसी domestic company which is situated in IFSC and engaged in the business of leasing of aircraft, तो ये इक्विटी शेयर अगर आप ट्रांसफर करते हैं it is not liable to tax. Yes. Next, dividend from a company being unit of IFSC primarily engaged in business of leasing of aircraft. अगर कोई कंपनी है जो यूनिट सिचुएटेड है जिसका आईएफएससी में एंड इस कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव है लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट, इनसे अगर कोई डिविडेंड भी मिलता है नॉन रेसिडेंट को, तो सीधे शब्दों में अगर कोई यूनिट है आईएफएससी में, इनका ऑब्जेक्टिव है लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट, इनके शेयर्स बेचे या फिर इनसे डिविडेंड मिला, दोनों भी एग्जाम्प्ट है। दोनों भी क्या है बेटा, एग्जाम्प्ट है। तो नॉन रेसिडेंट के हाथ में डिविडेंड भी एग्जाम्प्ट हो जाएगा और कैपिटल गेन भी एग्जाम्प्ट हो जाएगा। अगर ये डोमेस्टिक कंपनी का है, ऐसी डोमेस्टिक कंपनी जो एंगेज है किसके अंदर में, लीजिंग ऑफ एयरक्राफ्ट के अंदर में, तो इनकम क्या रहेगी बेटा, एग्जाम्प्ट रहेगी। यस और नो? तो ये थे आपके final amendment with respect to non resident. Yes, तो सर अगर आप देखेंगे हमने सारे अमेंडमेंट्स जो है ये कवर कर लिए हैं। यहाँ पे आपके सारे अमेंडमेंट्स पूरे होते हैं और अगर आप फास्ट ट्रैक देख चुके हैं, नहीं देखा होगा तो जल्दी से जाके फास्ट ट्रैक देख लीजिए। आपके अमेंडमेंट्स का जो वादा था ये भी हमारे साथ पूरा होता है।
अपने इन अमेंडमेंट्स को एक बार देख लीजिएगा, गो थ्रू कर लीजिएगा और एग्जाम के लिए आपको all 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 the very best. आपको अगर dt का बहुत अच्छे से रिवीजन करना है तो आपके पास dt के चार्ट्स होने चाहिए। ये चार्ट्स आप एकत्वम अकेडमी से मंगा सकते हैं और ये dt के चार्ट्स आपको सुपर हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि मात्र 52 पेजेस के अंदर में आपका पूरा dt एंड इंटरनेशनल टैक्स हम लोगों ने कवर करके रखा हुआ है। So go through it, all the best for the purpose of exam. मिलता हूं आपसे अगले वीडियो के अंदर में। अभी एबीसी एनालिसिस एंड ऑल के भी वीडियो आपके आने बाकी है। टिल द टाइम आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। Bye bye and take care.